हिंदुस्तान में जब भी कोई झगड़ा होता है तो लोगों को उदाहरण देने के लिए सबसे पहले महाभारत के प्रसंग याद आते हैं, और ख़ास तौर पर जब झगड़ा परिवार का हो और सार्वजनिक हो तब कौरवों की, पांडवों की नाना प्रकार की कहानियां याद आती हैं। हिंदुस्तान की सियासत में एक ऐसा ही झगड़ा है जो संसद, सड़क और परिवार तीनों मंचों पर हो रहा है। ये झगड़ा स्वर्गीय Ram Vilas Paswan जी के परिवार का झगड़ा है और इसमें दो गुट बन गए हैं। एक तरफ हैं उनके बेटे और सांसद Chirag Paswan और दूसरी तरफ उनके भाई और सांसद पशुपति पारस। दोनों के अपने अपने दावे, दोनों की अपनी अपनी कानूनी लड़ाई, अपने अपने तर्क। इन सब के बीच सत्य क्या है? तमाम चिट्ठियां हैं, तमाम दावे प्रतिदावे हैं, इस पर बात करेंगे। बात इस पर भी करेंगे कि जिस जनता की नुमाइंदगी के दावे और लड़ाइयों के हक के लिए ये सब बातें कही जा रही हैं, वो जनता कैसे रिएक्ट कर रही है इस पूरे प्रकरण पर। एक तरफ तो अगर इंटरनेट की भाषा इस्तेमाल करें तो मीम आ रहे हैं कि देखो सबके दावे हैं कि मार्क मैं हूं, तेजा इधर है। दूसरी तरफ कोई अभिमन्यु और कोई किसी और प्रसंग का जिक्र कर रहा है। इन सब पर बात करने के लिए lallantop के इस Political Interview के प्रोग्राम netaji ghere mein आज हमारे साथ हैं Chirag Paswan. चिराग, बहुत बहुत स्वागत आपका।
Thank you भाई।
Ram Vilas ji on the record और ऑफ द रिकॉर्ड परिवार पे बड़ा जोर देते थे, मतलब वो छिपाते नहीं थे इस चीज को लेके। मुझे ध्यान है जब मेरी उनसे मुलाकात हुई या उनके बारे में जो लोग जानते थे बहुत अच्छे से, तो, तो अक्सर उनसे ये सवाल पूछा जाता था कि भाई आपकी पार्टी में इतने नेता हैं लेकिन आप परिवार वालों को बहुत बढ़ाते हैं।
हम्म।
और उनका ये स्टैंडर्ड रिप्लाई होता था कि जब मैं संघर्ष कर रहा था शुरुआती दौर में तो ये मेरे भाई थे जो मेरे साथ खड़े थे, so I have to protect them. अब Ram Vilas ji नहीं हैं और उनके जो भाई हैं, एक पहले ही गुजर चुके हैं 2019 में रामचंद्र पासवान जी, और जो दूसरे हैं वो ये दावा कर रहे हैं कि Chirag Paswan, Ram Vilas Paswan और उनकी पार्टी LJP की लेगेसी को आगे बढ़ाने के लिए सही व्यक्ति नहीं है और इसलिए उन्होंने पार्टी बचाने के लिए, लेगेसी बचाने के लिए ये बगावत की, विद्रोह किया, पार्टी को, दल को अपने कब्जे में लिया।
नहीं, बिल्कुल, अगर उनको ऐसा लगता था भाई, तो मुझे लगता है कि उनके पास बहुत सारा समय था चाचा जी के पास, मुझसे कम्युनिकेट करते, पापा से कम्युनिकेट करते, क्योंकि मुझे आ, ये ज़िम्मेदारी काफ़ी समय पहले खुद पापा के रहते हुए, जब वो हमारी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, उनके रहते हुए ही मुझे नए राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर चुना गया था। और जिसमें प्रमुख प्रस्तावक के तौर पर आ, मेरे चाचा जी स्वयं थे, सूरज भान जी उनको सेकंड करने वाले थे। और तो अगर कहीं पे किसी भी तरीके की कोई भी दिक्कत थी, और मैं मानता हूँ कि स्वाभाविक है समस्याएं हो सकती हैं, हो सकता है मुझसे ही कहीं पे कोई गलतियाँ हुई हों, हो सकता है आ, आ, जानकारी का अभाव हो, पर पापा हमेशा इस बात को बोलते थे कि बड़ी से बड़ी समस्या का समाधान बातचीत से निकल सकता है। और निरंतरता में आ, पापा के निधन के बाद मैंने और मेरे परिवार ने, परिवार में खैर अब मेरे पास मम्मी ही बची हैं, उन्होंने पूरी कोशिश की कि हम कम से कम बात तो करें अगर कोई दिक्कत है, कुछ है, क्योंकि पापा के निधन के बाद से चाचा जी ने बात करना एकदम ही बंद कर दिया था। और मम्मी को भी ये बात खलती थी क्योंकि इस घर में इतने समय से रहे और पापा के निधन के बाद जब मम्मी को सबसे ज़्यादा ज़रूरत उनके परिवार की थी, उनके रहते हुए मम्मी एक चट्टान की तरह परिवार के साथ खड़ी नहीं, आज जब उनको ज़रूरत थी तो उस परिवार के सदस्यों में से कोई नहीं था, ना चाचा ना चाची, कोई नहीं इस घर में आए, ना उनसे मिले, ना उनसे पूछा कि भाभी आप ठीक हैं, क्या हाल चाल। तो किसी से तो कम्युनिकेट करते हैं। मम्मी को भी इस बात की दिक्कत थी, तभी मैंने हार के जब मैंने वो पत्र लिखा होली वाले दिन, जो मैंने ट्विटर पे साझा भी किया, क्योंकि उस दिन मैं अकेला था, डिप्रेस था, परेशान था, क्योंकि होली पापा को बहुत पसंद थी और हम लोग एक बड़ा कार्यक्रम होली के हर साल होता था, पर इस साल पापा नहीं थे और दुख इस बात का कि कोई भी नहीं था और परिवार का मेरा कोई सदस्य नहीं था उस दिन।
जी। हम्म।
तो उस दिन मैंने उनको पत्र लिखा कि चाचा कोई भी दिक्कत हो आप मुझे बुलाइए ना, बैठाइए मुझे, आपका हक बनता है भाई, पापा हैं आप मेरे, हम लोग बिहार में चाचा, मझले पापा, छोटे पापा, यही बोलने की आदत है।
छोटे पापा जी।
और पापा के निधन के बाद ईमानदारी की बात है सौरभ भाई, मैं उनमें पापा की ही छवि देखता था। और परिवार का मुखिया होने के नाते, जैसा आपने कहा, मेरे छोटे चाचा उनका निधन हो गया था 2019 में, पापा के निधन के बाद उस जनरेशन में एक वही बचे थे जो हमारी अगली पीढ़ी को संभालते, हमें मार्गदर्शन देते, हमें आगे चलने की राह दिखाते, तो वो थे नहीं। तो मैंने जब वो पत्र भी लिखा और उसके बाद अभी तक कोई कम्युनिकेशन ही नहीं हुआ। तो यही बात मैं कह रहा हूँ, जो आपका प्रश्न है कि कहीं पे कोई भी दिक्कत थी, मैं नहीं पार्टी को संभाल सकता, आप मुझे बोलते, मैं स्वयं राष्ट्रीय कार्यकारिणी में प्रस्ताव रखता कि आपको राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया जाए। आपको लगता है मेरा अनुभव नहीं है, वैसे ही मंत्रालय में मंत्री पद की अभी कोई कहीं पे कोई चर्चा नहीं थी, बट अगर आपको मंत्री बनना था पार्टी की तरफ से, आप मुझे बताते, मुझसे ज़्यादा और खुशी किसे होती भाई, आप अनुभवी हैं, आप बिहार में आप मंत्री स्वयं रह चुके हैं, आप विधायक इतनी बार रह चुके हैं, अगर आप बोलते, और संभवतः शायद ये परिवार में हम लोगों के, मैं मम्मी के बीच में बैठ के चर्चा भी हो रही थी कि अगर ऐसा होगा, क्योंकि उस अभी मुझे परिवार को भी थोड़ा समय देना ज़रूरी है, तो हम लोग स्वयं प्रधानमंत्री जी के समक्ष विचार के लिए रखते कि अगर आपको पार्टी की तरफ से किसी को मंत्री बनाना है तो आप चाचा के नाम पर आप विचार करें।
चिराग, आप ये सब दावे कर रहे हैं, लेकिन जो आपके आलोचक हैं वो आपके इन दावों में कई कमियां पाते हैं। तो मैं एक एक करके पूछ लेता हूं ताकि आप अपने हिस्से का जवाब दे सकें।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
आपने कहा कि चाचा आपसे संवाद नहीं कर रहे थे, जबकि वो जब मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष बना तो मौजूद थे प्रस्तावक के तौर पर। लेकिन ये भी सबको पता है कि वो पाँच मिनट के लिए मीटिंग में आए और एक जो अमूमन होता है कि परिवार का या पार्टी में कोई नया राष्ट्रीय अध्यक्ष बना तो लंबा प्रोग्राम चलता है वो सब, तो उन्होंने बस खाना पूर्ति की उपस्थिति दर्ज कराई, ये सब पत्रकारों ने दर्ज किया।
हम्म।
पहली बात। आपने कहा कि आपने होली के दौरान आपको पुरानी यादें आई और आपने चिट्ठी लिखी। लोग कह रहे हैं कि जब ये चौदह, पंद्रह, सोलह जून के जो प्रकरण हुए, जैसे आप तब चाचा के दरवाजे पर पहुंच गए तो आप होली पे चले जाते, पहले चले जाते, आप ये पार्टी की बगावत का इंतज़ार क्यों कर रहे थे? तीसरी चीज़ आपने कही अगर वो मंत्री बनना चाहते थे तो अपनी बात रखते, हम प्रधानमंत्री को कहते कि हमारे कोट, कोटे से चाचा को मंत्री बनाया जाए। चाचा के समर्थकों का कहना है कि उनके कहने पर आपने विधानसभा के टिकट तक नहीं बांटे। तो इस तरीके के इल्ज़ामों पर आपकी क्या टिप्पणी है?
भाई सबसे पहले तो जैसा आपने कहा कि चौदह पंद्रह का जो प्रकरण हुआ, मैं उस वक्त मैं उनके घर चला जाता।
जी।
उस दिन वाला वो प्रकरण रिकॉर्ड इसीलिए हुआ क्यों? क्योंकि मीडिया थी वहाँ पे।
अच्छा।
इससे पहले आप मेरे भाई से कभी बातचीत हो तो आप उनसे पूछेगा, प्रिंस से आप पूछेगा, प्रिंस के माध्यम से, मेरे चाचा के जो बेटे हैं उनके माध्यम से, और हाँ मुस्कान, आप और आप भले मुझे तो आप भूल ही जाइए कि चलिए मैं तो, मेरे ऊपर तो जो जो इल्ज़ाम लगाए वो सर आँखों पर।
मुस्कान। हम्म।
मम्मी ने कितनी बार फ़ोन किए, अगर आपको मुझसे शिकायत थी, भाई वो तो आपकी भाभी रही हैं, my mother was married to my father for almost forty three years, पिछले तिरतालीस चौवालीस सालों से आप लोग के संबंध रहे हैं।
अच्छा। हम्म।
मम्मी ने आपको छोटे भाई बेटे की तरह हमेशा समझा। आप उनसे बात करते ना कि भाई चिराग से ये ये सारी दिक्कतें हैं। आपने जिक्र किया उस दिन का, जिस दिन वो सिर्फ पाँच मिनट के लिए आए थे। बिल्कुल पापा भी इस बात से चिंतित थे कि भाई क्यों, तो उस दिन खुल के आप पापा से बात करते, पापा को आप बोलते कि भैया ये ये सारी दिक्कतें हैं, इस वजह से मैं नहीं चाहता कि चिराग को राष्ट्रीय अध्यक्ष। आप आए भी, सही बोला आपने, विरोध दर्ज उन्होंने कराया अपना, जिस तरीके से वो पाँच मिनट के लिए रुके, और निरंतरता में ना पापा के रहते हुए कितनी बार भाई बिहार विधानसभा चुनाव से पहले बार बार ये खबरें आती थी कि पार्टी में टूट हो रही है, पार्टी में टूट हो रही है।
हम्म।
मुझे याद है पापा उनको ऑक्सीजन लगा हुआ था और वो भी दूसरा वो जो प्रेशर के साथ जाता है बाईपैक वाला, क्या बोलते हैं उसको, तो वो वाला उतार के पापा इनको फ़ोन करते थे और बार बार बोलते थे कि पापा नाम लेके ही बुलाते थे कि पारस ये क्या चल रहा है, क्यों इस तरीके की खबरें सामने आ रही हैं, ये है वो है।
जी।
मुझे याद है एक पत्र, एक प्रेस रिलीज़ इन्होंने जारी किया पापा के निधन से 11 दिन पहले, 27 सितंबर 2020 को इन्होंने एक प्रेस विज्ञप्ति इन्होंने जारी की, जिसमें इन्होंने स्पष्ट तौर से लिखा कि पार्टी में कुछ फूट की ऐसी खबरें आ रही हैं कि सांसद अलग हो रहे हैं, जिसमें मेरा भी नाम उसमें शामिल किया जा रहा है। पर मैं इस बात को स्पष्ट कर दूं कि लोक जनशक्ति पार्टी और मैं हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय Chirag Paswan जी के साथ मजबूती से खड़ा हूं और उनके हर फैसलों के साथ मैं चट्टान की तरह खड़ा हूं। ये मैं ये बिहार विधानसभा से पहले 27 सितंबर 2020 को।
ये बिहार विधानसभा से पहले की बात है। हम्म।
ये पत्र, उसका कॉपी आप चाहेंगे तो मैं आपको वो भी मैं दे दूंगा। तो ये पत्र उन्हों, उनको उस वक्त लिखने की ज़रूरत क्यों पड़ी? या तो अगर आप उसी वक्त से कोई प्लानिंग कर रहे थे तो क्या आप इंतज़ार कर रहे थे पापा के निधन का कि उनका निधन हो और उसके बाद मैं इस प्लानिंग को अंजाम दूं?
हम्म। हम्म।
पापा के रहते हुए तो आपने स्पष्टीकरण दिए, पर कहीं ना कहीं भाई धुआं तो तभी उठता है ना जब कहीं पे आग लगी होती है।
हम्म। हम्म।
तो कहीं ना कहीं ये हलचलें पापा के रहते ही चल रही थी।
हम्म।
अब वही बात है कि जब ये हलचल उस वक्त चल रही थी तो आप बोलते ना पापा के साथ, मुझसे तो चलिए आप बोल रहे हैं कि नहीं बातचीत कुछ नहीं, तो आप पापा के साथ बैठते, आप उनके साथ बातचीत करते।
हम्म।
और जो बात इन्होंने कही कि बिहार विधानसभा में इनके पूछने पर मैंने टिकट तक नहीं बांटी, दिल पे हाथ रख के चाचा इस बात को बोलते हैं एक बार, दिल पे हाथ रख के ईमानदारी से इस बात को बोलते हैं कि क्या मैंने उनसे हर सीट के ऊपर मैंने उनसे मशवरा नहीं किया?
हम्म। हम्म।
उनको पाँच छः सीटों के अलावा उनको किसी सीट से मतलब नहीं था। और इस बात को मैं खुल के मैं बोल रहा हूँ, उन्होंने पूरे बिहार विधानसभा में कौन चुनाव लड़ेगा, कहाँ से चुनाव लड़ेगा, भाई मेरे पिता के निधन के बाद आप मेरे पिता हैं, आप आइए, आप संभालते हैं, आप बोलते हैं कि मैं इसको देखूंगा, तुम चिंता मत करो, तुम अपने क्रिया के कार्यक्रमों में लगो। क्योंकि वही वो दस दिन ऐसे थे जिन दस दिनों में सारी टिकटें भी बांटनी थी, पहले सेकंड थर्ड फेज के नॉमिनेशंस का समय आ रहा था, तो उसमें कौन सी, सिर्फ एक सीट मैं ज़रूर मानूंगा जो इनके कहने पे नहीं दी गई थी, वो लालगंज की मेरी सीट थी।
हम्म। सिंबल बांटने थे। हम्म।
लालगंज की सीट पर क्योंकि मुझे एक तो विभिन्न प्रकार की मुझे र्यूमर्स आ रहे थे उस सीट को लेकर कि अलग-अलग तरीके की,
लालगंज तो आप पंद्रह में भी जीते थे।
मेरी सिटिंग विधायक की सीट थी और पार्टी ने इस बात को तय किया था कि भाई जो सिटिंग विधायक की सीट है उसको नहीं बदला जाएगा, और इसीलिए गोविंदगंज की जो हमारी सीट थी राजू तिवारी जी की, उस पर उन्हीं को हम लोगों ने चुनाव लड़ाया।
हम्म। हम्म।
और राजकुमार शाह जी जो हमारी पार्टी के, जो लालगंज से जो हमारे विधायक हैं, उनको बदलने का कोई सवाल ही नहीं था। चाचा उस सीट के लिए ज़रूर किसी दूसरे व्यक्ति का नाम लेकर सामने आए थे, उस सीट पर ज़रूर मैंने इस बात को कहा था कि सिटिंग विधायक हैं, पापा के रहते हुए वो विधायक रहे हैं, पापा की लोकसभा की सीट है। और मैं इस पे जो बाकी के जो र्यूमर्स चल रहे हैं जो कि सही नहीं मुझे लगे, तो मुझे था कि उनकी लोकसभा में मैं इस तरीके की बातें मैं नहीं सुनना चाहूँगा कि कोई डील हुई है सीट को लेकर, कुछ हुआ है, मैं नहीं सुनना चाहूँगा। और मैं चाहता हूँ कि भाई जो सिटिंग है वही कंटिन्यू करे, क्योंकि पार्टी ने निर्णय लिया। तो उसके अलावा एक सीट मुझे वो बता दें जो कि उनके कहने पे ना दी गई हो।
चिराग, आप कह रहे हैं कि आपके चाचा से आपने कंसल्ट किया सब सीटों पे जो टिकट वितरण हुआ, लेकिन उनके खेमे के लोग कह रहे हैं कि आपने तो NDA से खुद को अलग कर लिया, JD(U के खिलाफ लड़ने का ऐलान कर दिया और इसमें से किसी भी फैसले में पशुपति कुमार पारस की कोई सहमति नहीं थी। कहने वाले तो यहाँ तक कहते हैं जो पटना के पंछी हैं कि आपके चाचा जी के तब भी nitish kumar जी से बहुत अच्छे संबंध थे और अब भी बहुत अच्छे संबंध हैं, और विधानसभा चुनाव में जिस तरह से आपने मुख्यमंत्री के ऊपर निशाना साधा उससे भी वो नाखुश थे।
पता नहीं ऐसी बातें कोई इतनी हिम्मत के साथ कैसे कर जाता है, बट बहरहाल भाई यही वो कमरा था जिस कमरे में निरंतरता में बैठकें हुई। और अगर आप उस दौरान के, मतलब मैं बात कर रहा हूँ मिड सितंबर ले लीजिए या सेकेंड वीक ऑफ सितंबर आप ले लीजिए, तब से लेकर जब तक नोटिफिकेशन नहीं आया था तब तक के अगर आप आ, मेरे मीडिया में कवरेजेस देखें तो सिर्फ इसी बात को लेकर होती थी कि आज Lok Janshakti Party के बिहार संसदीय बोर्ड की बैठक है, आज कोई बड़ा ऐलान हो सकता है, आज संसदीय बोर्ड की, केंद्रीय संसदीय बोर्ड की बैठक है, आज कोई बड़ा ऐलान हो सकता है, आज सांसदों के साथ एक अहम बैठक हो रही है, कोई बड़ा ऐलान हो सकता है।
जी। हम्म।
मैंने एन नंबर ऑफ मीटिंग्स मैंने उस वक्त की हैं ताकि हम लोग सारे प्रोज एंड कॉन्स डिस्कस कर लें कि भाई अगर हम लोग अकेले चुनाव लड़ते हैं तो उसके क्या प्रोज एंड कॉन्स होंगे, साथ मिलकर लड़ते हैं तो उसके क्या प्रोज एंड कॉन्स होंगे, और सबकी एक आम राय बनाने का मैंने निरंतरता में मैंने प्रयास किया।
हम्म। हम्म।
मुझे याद है पापा इस बात को लेकर मुझसे नाराज़ भी हुए। एक दिन जब मैं अस्पताल गया तो पापा ने मुझे इस बात को लेकर टोका, क्योंकि पापा चाहते थे कि हम लोग अकेले चुनाव लड़ें। इस बात को मैंने आपको बीच में जब हम लोग की मुलाकातें हुई मैंने तब भी आपको बताया कि पापा हमेशा चाहते थे कि हम लोग अकेले चुनाव लड़ें।
जी।
मुझे याद है बीच में एक दिन पापा मुझसे नाराज़ हुआ, पापा ने बोला कि तुम लोग बस बैठकें ही करते रहो, तुम लोगों में हिम्मत नहीं है कि तुम लोग अकेले चुनाव लड़ो। अकेले चुनाव लड़ने के लिए हिम्मत की ज़रूरत होती है जो तुम्हें नहीं है। मुझे देखो, मैंने 2005 में मैंने देखा, मैंने कभी पूछा, मैंने किसी से कभी सोचा कि भाई मैं अगर चुनाव लड़ूंगा तो उसके क्या प्रोज एंड कॉन्स होंगे। मुझे नीतिगत वो फैसला मेरा सही लगा, सैद्धांतिक तौर पर मुझे मेरा फैसला सही लगा, मैंने सीधा जाकर घोषणा की कि हम लोग अकेले चुनाव लड़ रहे हैं। और उसके बाद मैंने कभी पलट कर अपने उस फैसले पर ना सोचा, ना विचार किया, ना विमर्श किया।
हम्म।
जो किया मुझे पता है मैंने सही किया, और उस वक्त मुझे वो करना ज़रूरी था। तो पापा मुझे इन बातों को इसीलिए बोलते थे, क्यों? क्योंकि मैं राउंड्स ऑफ मीटिंग करता था। और भाई यही वो कमरा है जहाँ पर मेरे पांचों सांसद, उस वक्त के मेरे प्रदेश अध्यक्ष राजू तिवारी जी, उस वक्त के मेरे वो प्रदेश के पार्लियामेंट्री बोर्ड के अध्यक्ष थे, उस हैसियत से वो मौजूद थे, और पारस चाचा उस दिन उस बैठक में आ नहीं पाए थे। तो यहीं पर उनको लैपटॉप पे उनको वर्चुअली उनको कनेक्ट किया गया था और उस पर उन्होंने हाथ उठाकर, और बाकायदा, चाचा बोलते कम है बट बाकायदा उस वक्त उन्होंने एक डेढ़ मिनट उन्होंने बोला कि मैं चिराग के इस फैसले के साथ हूँ, पार्टी के द्वारा लिए गए इस फैसले के साथ हूँ। मुझे लगता है कि पार्टी का अस्तित्व बचाने के लिए हम लोग को अकेले चुनाव लड़ना चाहिए। पंद्रह सीटों पर चुनाव लड़ने का मतलब पार्टी को समाप्त करना होगा। और ये सहमति मेरे पार्टी के हर एक सांसद की थी। कसम खा के कोई भी मेरा एक सांसद बोल दे कि अगर मैं झूठ बोल रहा हूं तो जो वो हारने को कहेंगे मैं तैयार हूं। हर किसी ने इसी कमरे में सहमति दी थी कि हाँ हम लोग को अकेले भाई सबके अपने व्यक्तिगत लालच थे उस वक्त। कैसर साहब को चिंता थी कि जो पंद्रह सीटें दे रहे हैं उसमें तो मेरे बेटी की सीट नहीं है, मैं क्या करूंगा। वीणा देवी जी को इस बात की चिंता थी कि भाई पंद्रह सीटों में तो उनकी बेटी की सीट नहीं है, वो क्या करेंगे।
हम्म।
चंदन सिंह जिन्होंने अपने पाँच छः साथियों से वादा कर रखा था कि हम आपको चुनाव लड़ाएंगे, उनका क्या होगा। Prince Raj मेरे भाई को चिंता थी कि मेरे दूसरे भाई उनको रोसड़ा से चुनाव लड़ना है, ये सीट उसमें नहीं होगी, उस, उनका क्या होगा।
हम्म।
तो पंद्रह सीटों पर पाँच, मतलब बीस तो सीटें ऐसी थी जो कि इस कमरे में लोग चाह रहे थे, और उस पर पंद्रह सीटों पर सहमति उसमें से एक व्यक्ति तैयार नहीं था।
हम्म।
और मैं बोलता हूँ कसम खा के मुझसे आंख से आंख मिलाकर बोले, झूठ बोलते हैं ये लोग जब ये कहते हैं कि हम लोग की सहमति नहीं थी।
उस वक्त सबकी सहमति थी। क्यों अपने अपने उसमें प्रचार में ये लोग गए थे? वीणा देवी क्यों अपनी बेटी के प्रचार में दिन रात लगी हुई थी अगर उनकी सहमति नहीं थी तो? क्यों वो जिताने में लगी हुई थी अपनी बेटी को? क्यों चंदन सिंह उस वक्त खैर वो प्रचार में ज़्यादा नहीं गए, क्योंकि प्रचार में तो खैर उस वक्त उनका ऑपरेशन हुआ था, थ्रोट का कोई इशू था, उनका ऑपरेशन हुआ था, बट ये लोग अपने अपने के अलावा तो उस वक्त भी कहीं बाहर नहीं निकले। वीणा देवी जी कहीं गई ही नहीं अपनी बेटी के चुनाव को छोड़कर। कैसर वैसे ही विपक्ष के चुनाव का प्रचार कर रहे थे, क्यों? क्योंकि उनके बेटे राजद से चुनाव लड़ रहे थे। चाचा का आपने देखा ही, वो एक दिन कहीं नहीं गए, और बल्कि पापा के जिस दिन तेरहवीं थी तो उस दिन उन्होंने ये बयान दिया, क्योंकि जो आपने अपने प्रश्न का दूसरा हिस्सा था जिसमें आपने कहा कि उनकी नज़दीकियां रही हैं nitish kumar जी से, आपकी नज़दीकियां nitish kumar जी से एक ऐसे व्यक्ति से जिसने सारी ज़िंदगी पापा को नीचा दिखाने में, उनकी राजनीतिक हत्या करने में जिस व्यक्ति ने कोई कसर नहीं छोड़ी, क्या यही वो nitish kumar जी नहीं है जिनकी वजह से पारस चाचा पहली बार प्रदेश अध्यक्ष बने थे 2005 में? क्यों?
हम्म।
क्योंकि nitish kumar जी हमारे प्रदेश अध्यक्ष नरेंद्र सिंह जी के साथ हमारे उनतीस विधायक 2005 में जब फरवरी में चुनाव हुआ था, हमारे उनतीस विधायक को तो तोड़ के ले गए थे।
हम्म।
फिर उसके बाद जब नवंबर में दोबारा चुनाव हुए, फिर सारे पहली बार इन्होंने थोड़ी मेरी पार्टी को तोड़ा है। नवंबर में फिर 2005 में इन्होंने हमारे जीते हुए विधायकों को तोड़ने का काम किया।
हम्म।
हमारे राज्यसभा के सांसद हों, हमारे एमएलसीज हों, जो आज की आज की तारीख में इनकी पार्टी के प्रमुख प्रवक्ताओं में से एक है, उनको तोड़ने का काम nitish kumar जी ने किया। हाल फिलहाल में 2020 में मेरे मटिहानी से जीते हुए विधायक को इन्होंने तोड़ने का काम किया। तो जिस व्यक्ति ने आपकी पार्टी को निरंतरता में तोड़ा, जिसकी वजह से आपको पापा ने एक बड़ी जिम्मेदारी 2005 में अध्यक्ष की दी थी कि आप अध्यक्ष बने ताकि nitish kumar जो पार्टी को बार बार तोड़ रहे हैं आप उसको फ्रंट से आप संभालें, आज आप उसी व्यक्ति के साथ खड़े हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
दलित महादलित बनाने का किस उद्देश्य से बनाया गया था?
हम्म।
और उसमें से पासवानों को सेग्रीगेट करके एक दलित उसमें डालकर सिर्फ Ram Vilas Paswan जी की राजनीतिक हैसियत को नीचे करने के लिए यह कदम उठाया गया था ना।
हम्म।
क्या हाल फिलहाल के प्रकरण मेरे चाचा जी को नहीं पता? क्या उनको नहीं पता कि किस तरीके से राज्यसभा की सीट के लिए nitish kumar जी ने उनसे मिन्नतें करवाई, उनको अपने घर तक बुलाकर पापा को विवश किया कि उनके सामने जाकर पापा गुहार लगाएं कि भाई मुझे आप समर्थन कीजिए राज्यसभा के लिए। क्या ये सारे ह्यूमिलेशन चाचा भूल गए हैं क्या? या उन्होंने nitish kumar जी ने कोई ऐसा कर लिया कि भाई वो सारे अपने इन पापों से मुक्त हो गए?
चिराग, आपने इस प्रसंग का जिक्र किया, थोड़ा मैं चाहता हूं कि आप दर्शकों को विस्तार से बताएं कि वो राज्यसभा के लिए क्या हुआ था, क्योंकि भाजपा से जुड़े सूत्रों का ये कहना है, आप कह रहे हैं पंद्रह सीटें, आप कह रहे हैं कि इसी बारह जनपद के घर में बैठ के बात हुई और वो सांसद ही राजी नहीं थी क्योंकि वो बहुतों को कॉल दे चुके थे अपने परिवार के समर्थकों को। लेकिन BJP से जुड़े सूत्र कहते हैं कि भाई चिराग को बहुत स्पष्ट बताया गया था, गठबंधन है, जब हम 2015 में लड़े थे तब JD(U साथ नहीं था, 2019 के 2017 में वो साथ आए, 2019 के लोकसभा चुनाव में देखिए BJP ने अपनी सिटिंग सीटें छोड़ी, आपको भी एडजस्ट करना पड़ेगा और लोकसभा में तो आपको ज़्यादा हमने एडजस्टमेंट करवाया नहीं, एक आध दो सीट का ही करवाया, और इसीलिए राज्यसभा प्रॉमिस की कि आप विधायकी में 25 सीटों पर लड़ लो और एक राज्यसभा की सीट है उस पर लड़ लो। और ये भी बात हुई कि जो रामविलास जी के निधन से सीट खाली हुई उसमें आपकी जो माता जी हैं रीना, रीना जी, अगर वो आना चाहें तो वो भी आ जाए।
और इस राज्यसभा प्रकरण पे और उस प्रकरण पे दर्शक जानना चाहेंगे कि तब क्या हुआ था जब रामविलास जी चुनाव लड़े, क्योंकि 2019 में बड़ा क्लियरली मेंशन था सिक्स प्लस वन।
मेंशन जी। आ, मैं वो राज्यसभा वाला मैं जवाब के दूसरे हिस्से में बताता हूँ। पहले मैं सीटों का मैं पूरा ये झमेला समझा दूँ। भाई मुझे लगता है कोई भी राजनीतिक दल अगर आप किसी भी गठबंधन में होते हैं तो तार्किक तौर पर सीटों का बंटवारा होना अनिवार्य है। हम लोग खैराती नहीं है कि आप किसी को भी कोई भी बोल दे कि भाई एक काम करो तुम आज इतनी सीट, आज मेरा मन है कि आज तुम बयालीस सीटों पर चुनाव लड़ो, पर आज मेरा मन है कि आज तुम सिर्फ पंद्रह सीटों पर चुनाव लड़ो। भाई कोई तार्किक बंटवारा होता है ना। 2014 में मैं मानता हूँ कि 2015 में मैं मानता हूँ कि आपका तार्किक बंटवारा इस आधार पर हो सकता है कि सात लोकसभा की सीटें लड़े तो सात छक्के बयालीस करके इनको आपने बयालीस, वो तार्किक था, लॉजिकल था, मेरे को समझ में आता है। आज की तारीख में जब छः सांसदों वाली सीट है तो आप मुझे उसका तार्किक उद्देश्य बताएंगे ना कि कैसे आप बोल रहे हैं कि पंद्रह, मतलब एक सांसद ढाई सीटें कैसे, किस हिसाब से? ढाई सीटें तो हमें यूपीए के ज़माने में दी जाती थी, बोला जाता था कि इनको ढाई सीटें दो लड़ने के लिए, इनके पहलवान कहाँ है। तो आज आप मुझे बताएं ना कि जब आप मुझे पंद्रह सीटें दे रहे हैं किस हिसाब से? अगर आप बोलते बिल्कुल मैं तैयार था इस बात के लिए कि भाई एक नया दल आया है, हम लोग को भी कॉम्प्रोमाइज़ करना होगा, एडजस्ट करना होगा, सही बात है। 2019 में लोकसभा के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने बड़ा दिल दिखाते हुए अपने पांच सिटिंग सांसदों की सीटें कम की। ऐतराज़ मुझे उस वक्त भी था, उसके उस पर भी मैं आऊँगा कि मुझे उस वक्त क्यों ऐतराज़ था, बट मुझे पता था कि इस बार जनता दल यूनाइटेड आया, मुझे कम करनी पड़ेंगी। बट आप मुझे तार्किक तौर पर तो बताइए। आप बोलते कि भाई तुम्हारे छः सांसद हैं तो तुम एक काम करो, तुम छः छक्के छत्तीस कर लो, या हम लोग पाँच के हिसाब से देंगे, पाँच विधानसभा के हिसाब से, छः पंजे तुम तीस कर लो। कुछ तो आप मुझे बताते कि भाई किस हिसाब से पंद्रह सीटें किस हिसाब से।
वो तो 25 बोल रहे हैं, 25 30 इस तरह के आंकड़े आते हैं मीडिया में।
जब आप भाई मैं ऑन रिकॉर्ड, और बल्कि मैं चाहूँगा कि आपकी टीम के सदस्य हर एक जगह मौजूद रहते हैं, प्लीज़ आप उनसे पूछिए ना। मैं ऑन रिकॉर्ड में बोल रहा हूँ, कोई खंडन करे, भारतीय जनता पार्टी का कोई भी बड़ा नेता इस बात का खंडन करे, क्योंकि मेरे भी लोगों के बीच में ये भ्रम फैलाने का प्रयास किया गया था। मुझे नहीं पता सूत्र कौन थे, बट मेरे भी लोगों ने मुझे आके विधानसभा के चुनाव के बाद कहा कि भैया आपको तो हम लोग तो को तो बत्तीस सीटें मिल रही थी, हम लोग को भाजपा के कुछ नेताओं से पता चला, हम लोग को तो इससे पता चला, उससे पता चला कि बत्तीस मिल रही थी।
हम्म
फिर चर्चा हुई सत्ताईस सीटों की, फिर चर्चा हुई पच्चीस सीटों की।
हम्म
मैं ऑन रिकॉर्ड बोलता हूँ, कोई भी खंडन करे ना मेरी इस बात का, बोले कि नहीं चिराग जी गलत बोल रहे हैं, हम लोग इनको पंद्रह सीटें नहीं, हम लोग इनको बीस ही बोलते हैं, मैं तो बोलता हूँ अठारह बोलते हैं, सोलह बोलते हैं, कोई कोई मुझे इस बात का भी दावा करके बोल दे कि वो मुझे सोलह सीटें भी दे रहे थे।
अच्छा, वो 15 पे अटके थे। हम्म
पंद्रह सीटें, that's it, final period, उसके आगे कोई बात नहीं हुई थी। तो
राज्यसभा चुनाव में क्या हुआ था जो आपके पिताजी लड़े थे?
अच्छा एक सेकंड, बस मैं एक चीज़ और इस पर मैं क्लियर कर दूं।
जी।
तो जब ये मुझे आप बोलते हैं पंद्रह सीटें, तो भाई 2019 में वो कौन सा तार्किक बंटवारा था जब आपने दो सांसदों वाली पार्टी को आपने सत्रह सीटें दी? ऐतराज़ तो मुझे तब भी था, कि आप अपने पांच सिटिंग सांसदों को आप क्यों काट रहे हैं, क्यों आप किसी को इतना ज्यादा महत्व दे रहे हैं कि 2000 आज बोल रहे हैं ना कि Chirag Paswan ने 2020 में अकेले लड़के क्या उखाड़ लिया, क्योंकि इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में जाहिर सी बात है कि आप संख्या देखते हैं, कोई ये नहीं बोलेगा कि 6% वोट इसने कंसोलिडेट किए जिसको कि 2% 3% वाली पार्टी कहा जाता था, 25 लाख वोट मिले, जबकि NDA यूपीए में आज की तारीख में सिर्फ 12,000 वोटों का फर्क है, ये कोई नहीं देखेगा।
हम्म।
तो आप मुझे बताएं कि जब Chirag Paswan को बोला जाता है कि भाई तुमने क्या उखाड़ा अकेले चुनाव लड़के, तो आप मुझे बताएं ना कि nitish kumar जी की पार्टी ने जब 2014 में चुनाव लड़ने गए तो उनको क्या हासिल हुआ?
हम्म। हम्म।
Chirag Paswan तो 2020 के चुनाव में भाई बोल के गया था डंके की चोट पर कि मैं nitish kumar जी को चुनाव हराने के लिए, उनको कमजोर करने के लिए मैं चुनाव लड़ रहा हूं। ये बात मैंने ऑन रिकॉर्ड मैंने बोली थी और मेरा लक्ष्य एक था, मैंने कभी ये नहीं बोला कि Chirag Paswan सरकार बनाने के लिए चुनाव लड़ रहा है या मैं अपनी सीटें जीतने के लिए, nitish kumar जी को नुकसान पहुंचाने के लिए।
हम्म। हम्म।
और मुझे खुशी है कि मैंने अपना लक्ष्य हासिल किया, तीसरे नंबर की पार्टी बने, आधे से ज़्यादा कम सीटें उनकी हुई। आप मुझे बताइए nitish kumar जी 2014 में क्यों चुनाव लड़ने गए थे? क्या वो सरकार बनाने के लिए चुनाव लड़ रहे थे? क्या वो प्रधानमंत्री बनने के लिए चुनाव लड़ रहे थे? हमारे मौजूदा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को कम करने के लिए चुनाव लड़ रहे थे, उनके खिलाफ चुनाव लड़ रहे थे, उनकी सीटें कम करने के लिए। उसमें उन्होंने कौन सी जीत हासिल की? दो सीटों पर वो सिमट कर रह गए। तो जब ये लोग बोलते हैं कि भाई Chirag Paswan की क्या हैसियत है, अकेले लड़के इसने क्या उखाड़ लिया, आप भी तो लड़े थे अकेले, आपने क्या कर लिया था?
हम्म।
मैंने तो अपने लक्ष्य को पूरा किया, आपको कमजोर करने का आपने कौन सा लक्ष्य पूरा किया? बहरहाल ये सीटों की चर्चा थी। आप जो पूछ रहे हैं कि राज्यसभा का प्रकरण क्या हुआ, राज्यसभा का नामांकन करने का वो दिन था जब हम लोग यहाँ से निकले थे।
हम्म।
मैं थोड़ा सा पूजा पाठ में विश्वास रखता हूँ। हम लोगों ने एक समय मुहूर्त निकाला था जिसके आधार पर हम लोगों ने सुबह की फ़्लाइट ली। दोपहर के आसपास पापा को वहाँ पे, मुझे एग्जैक्ट टाइम नहीं याद, साढ़े बारह एक का कोई समय होगा, और वो संजोग से वो लास्ट डे ऑफ नॉमिनेशन भी था कि उसी दिन शाम होते होते तक जो समय था उस दिन वो नामांकन की प्रक्रिया समाप्त होनी थी। तो उस दिन हम लोग को जाके वो नामांकन करना था। सुबह की फ़्लाइट से हम लोग गए। जब पापा फ्लाइट में बैठे, मेरा पूरा परिवार, मम्मी वगैरह सब लोग थे, उस वक्त इनको फ़ोन आया। उस वक्त के उस वक्त के नहीं, आज भी प्रभारी हैं संगठन के, भूपेंद्र यादव जी की तरफ से। उस वक्त उन्होंने कहा कि nitish kumar जी थोड़ा नाराज़ चल रहे हैं और वो नाराज़ चल रहे हैं कि कि भाई मुझसे तो किसी ने बात ही नहीं की राज्यसभा की सीट को लेकर। तो पापा उस वक्त चिंतित हुए कि भाई बात क्यों नहीं की, हम लोगों ने तो जो भी फैसला हुआ वो साथ में हुआ। और ये फैसला किस दिन हुआ भाई? उस दिन हुआ जब 2019 में सीटों के बंटवारे को लेकर हम लोग की आखिरी मुलाकात हुई थी। तत्कालीन भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और मौजूदा गृह मंत्री अमित शाह जी के निवास पर मुलाकात हुई थी, जिसमें मौजूदा मुख्यमंत्री मौजूद थे, मेरे पिताजी मौजूद थे, मैं मौजूद था, अध्यक्ष जी भारतीय जनता पार्टी गृह मंत्री अमित शाह जी मौजूद थे, भूपेंद्र यादव जी मौजूद थे। और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस आज की भी तारीख में पब्लिक डोमेन पे है, यूट्यूब आप करेंगे तो उसमें अमित शाह जी स्पष्ट तौर पर ये बोलते हुए दिखते हैं कि जो भी पहली, एक तो छः छः सीटों का उन्होंने बंटवारा बताया कि सत्रह सत्रह भाजपा और JD(U लड़ेगी और छः सीटें लोक जनशक्ति पार्टी को मिलेंगी और बाकी की जो छः सीटें हैं वो लोक जनशक्ति पार्टी लड़ेगी और एक जो पहली राज्यसभा की सीट आएगी, ये उनके शब्द ऐसे ही थे कि जो पहली राज्यसभा की सीट आएगी वो लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष, उस वक्त वो अध्यक्ष थे पिताजी आदरणीय Ram Vilas Paswan जी को जाएगी। और उससे ठीक पहले, उससे अगर मैं आधा घंटा रिवाइंड करूं तो उससे ठीक पहले बंद कमरे में विस्तार में इसको लेकर चर्चा हुई और सीटों का कुछ चेंजेस उस वक्त हुए, क्योंकि उस वक्त हम लोग को पांच सीटें और एक दूसरे प्रदेश में देने की बात हुई। फिर उसके उस वक्त बंद कमरे में और चर्चाएं हुई कि नहीं फिफ्टी फिफ्टी का ही बंटवारा भाजपा JD(U में होना चाहिए, nitish kumar जी चाहते थे, तो सत्रह सत्रह सीटें बांटी गई, फिर बची हुई से हम लोग और एक राज्यसभा जाएगी। ये सारी विस्तार में चर्चा हुई जिसमें मुख्यमंत्री nitish kumar जी मौजूद थे। उसके बाद उनका ये फ़ोन आना और इस तरीके से कहना, फ्लाइट में मुझे याद है टेक ऑफ से पहले पापा ट्राई करते रहे, फ़ोन करते रहे, nitish kumar जी से उनकी बात नहीं हुई, उन्होंने फ़ोन नहीं उठाया, वो फ़ोन पर नहीं आया। उतरने के बाद क्योंकि समय कम था, फिर पापा ट्राई करते रहे कि वो फ़ोन उठाए, उन्होंने फ़ोन नहीं उठाया। पापा ने सीधा एयरपोर्ट से गाड़ी हम लोगों ने ली, हम उनके आवास पर गए। उनके आवास पर जाकर जिस तरीके से मुख्यमंत्री मौजूदा nitish kumar जी का रवैया था, भाई देखिए एक बेटा होने के नाते मुझे दुख होगा कि भाई मेरे पिताजी जिन्होंने 50 साल अपने जीवन के दिए आ, आ, लोगों के आ, के लिए उन्होंने समर्पित किए, उनको कोई व्यक्ति इस तरीके से ह्यूमिलेट करने का प्रयास कर रहा है।
क्या ह्यूमिलेशन किया गया उनके घर?
जिस तरीके से मुख्यमंत्री बैठे थे, पापा निरंतर बोले जा रहे थे, मुख्यमंत्री हाँ हूँ जवाब तक देना उन्होंने पापा की बातों का, as though as पापा was just talking to to a wall, जवाब तक देना ज़रूरी नहीं, नहीं समझा। हार के मतलब पापा को he had to do this to him कि अरे चलिए ना कोई बात नहीं, अच्छा हम ही से ही गलती हो गई, मान लीजिए चलिए हम ही से गलती, चलिए ना अब समय नहीं है। आखिर आखिर तक मुख्यमंत्री को पापा कहते रहे कि आप चलिए साथ में मेरे उसके, नहीं नहीं आप चलिए हम देखते हैं, हम बात करके हम आते हैं, आप चलिए हम। पापा को जिस तरीके से उन्होंने डेढ़ दो घंटे
nitish kumar की क्या शिकायत थी कि उनसे रामविलास जी ने समर्थन नहीं मांगा विधायकों
कि उनसे समर्थन नहीं मांगा, जबकि ये सारी चर्चा उनके समक्ष हुई थी।
दोनों लोगों के बीच कोई संवाद नहीं होता था आपस में?
नहीं होता था, ऐसा नहीं है कि नहीं होता था। और पिताजी को आप जानते ही हैं कि वो संवाद रखने वाले व्यक्तियों में से थे, उनके तो अक्रॉस पार्टी लाइंस अच्छे वो संबंध रहे, पर वही आखिरी समय में किसी की मजबूरी का फायदा उठाना।
तो फिर nitish kumar नहीं आए शपथ?
फाइनली वो आए जब मुझे लगता है जो हम लोग का मुहूर्त था वो सब समाप्त हो गया और प्रक्रिया के मुझे लगता है आखिर के कुछ पाँच सात मिनट रह गए थे, तो उस वक्त वो आए और आखिर में उन्होंने जाकर, जब हम लोग विधानसभा में जाकर हम लोगों ने लगभग आधे पौने एक घंटे हम लोग इंतज़ार करते रहे इस कश्मकश में कि वो आएंगे, समर्थन होगा नहीं होगा, तो उस तरीके से। और ये एक ही वाक्य नहीं है भाई, कितनी बार जब पापा हॉस्पिटल में थे, जब मुझे एक तरफ देश के राष्ट्रपति का फ़ोन आ रहा था, मेरी राष्ट्रपति जी से मेरी खुद की बात हुई है, प्रधानमंत्री दिन में दो बार फ़ोन करते थे, कोई सत्ता पक्ष विपक्ष का ऐसा बड़ा नेता, कोई ऐसा मुख्यमंत्री नहीं जिनके फ़ोन मुझे ना आए हो पापा का हालचाल पूछने के लिए। उस वक्त जब प्रेस वाले मुख्यमंत्री बिहार nitish kumar जी से पूछते हैं कि उनकी हालत ख़राब है, तो मुख्यमंत्री बोलते हैं अच्छा मुझे तो नहीं मालूम उस बारे में।
एक बार पापा के हॉस्पिटल रहते हुए मुख्यमंत्री ने फ़ोन करके उनका हालचाल पूछना ज़रूरी नहीं समझा। NDA की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो इन्होंने BJP के साथ की थी, जिसमें सीट शेयरिंग की इन्होंने घोषणा की थी, उस वक्त जिस तरीके से इनका वक्तव्य आया कि अरे जाइए ना Ram Vilas Paswan जी से पूछिए, अभी आईसीयू में पूछिए उनसे कि क्या वो अपने दो विधायकों के समर्थन से ही वो राज्यसभा चले गए थे क्या। तो कदम कदम पर उन्होंने पापा को ह्यूमिलेट करने का कोई मौका नहीं छोड़ा। और मैं तो साक्षात मैंने देखा, और दुख मुझे इसीलिए ज़्यादा होता है कि जो लोग आज उनके साथ खड़े हैं, क्योंकि पारस चाचा भी इन तमाम प्रकरणों में मौजूद थे। पापा की उस वेदना को पारस चाचा ने सुना है, पापा कितने दुखी थे इस बात से जिस तरीके से उनके साथ किया गया था।
राज्यसभा की बात हो रही थी, आ, आपकी माता जी रीना जी क्या राजनीति में आएंगी? राज्यसभा के रास्ते, लोकसभा के रास्ते, संगठन के रास्ते, परिवार में इसको लेकर कोई चर्चा हुई है?
भाई ये भाई ये चर्चा उस वक्त भी हुई। मम्मी हमेशा से सक्रिय राजनीति से दूर रही हैं। पापा ज़रूर चाहते थे कि वो सक्रिय राजनीति में आए। कई बार पापा ने प्रयास किया, पर जब पापा ही नहीं मना पाए तो अब उनके बाद कौन उनको मना पाएगा, मुझे नहीं पता। तो उस वक्त भी कभी उनका सक्रिय राजनीति में आने का कोई लक्ष्य नहीं था। मैंने उस दौरान ज़रूर ये चर्चा सुनी थी मीडिया के माध्यम से कि मम्मी को राज्यसभा बनाने की बात चल रही है। ना मैंने कभी इस बात की मांग की उस वक्त कि उनको राज्यसभा भेजा जाए, ना मैंने राज्यसभा की उस सीट को रिटेन करने का, क्योंकि मुझे कहीं ना कहीं इस बात का मुझे लगता है कि पापा के भीतर कहीं ना कहीं उन्होंने इस बात का गम भी पाल लिया था कि जिस तरीके से nitish kumar जी ने उनके साथ राज्यसभा की सीट को लेकर व्यवहार किया, पापा कभी कहीं ना कहीं अपने आप को इस बात को लेकर दुखी महसूस करते थे कि आज मुझे कोई दूसरा व्यक्ति, पचास साल मैंने अपने स्वाभिमान पर, अपने स्वतंत्रता पर मैंने राजनीति की, आज मुझे किसी दूसरे से सुनना पड़ रहा है कि आज उसकी वजह से मैं यहाँ पर हूँ। तो जो सीट पापा खुद ही इनको वापस कर गए थे, तो उस सीट पर मुझे कोई हक जताने का कोई औचित्य ही नहीं बनता। और उस सीट पर मेरी माताजी जाएं तो बिल्कुल ही नहीं। मम्मी ने खुद ही डे वन बोला था कि जब पापा का निधन हुआ कि, कि मुख्यमंत्री इस बात को बोलते हैं कि भाई हमारी वजह से ये गए, तो आज पापा उनको अपनी सीट वापस कर गए, बना ले उनको जिनको भी उस सीट से सांसद बनाना।
बार बार सांसदी का जिक्र आ रहा है। आपकी पार्टी के पांच सांसद हैं जिन्होंने लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को जाकर पत्र सौंपा, हम ही असली LJP हैं, हम ही इस पार्टी के नेता हैं, आदि इत्यादि। मैं उन पांचों सांसदों की Political कंपल्शंस और आपकी उनके साथ Political इक्वेशन क्या है, आपकी आखिरी बातचीत क्या हुई, ये जानना चाहता हूँ। आ, सबसे पहले आ, मैं चंदन सिंह का जिक्र करूँगा। नवादा से सांसद हैं, सूरज भान सिंह के भाई हैं, और आपने अपनी जो मार्च वाली चिट्ठी रिलीज़ की उसमें भी इस बात का जिक्र किया था। और जानकार कहते हैं कि आपका सूरजभान पे बड़ा भरोसा था कि पिताजी के पुराने सहयोगी रहे हैं, लेकिन जब दूसरे गुट ने कार्यकारी अध्यक्ष बनाया कि नए अंतरिम चुनाव हो ये वो, तो उन्होंने भी सूरजभान सिंह पर भरोसा जताया। सूरजभान सिंह के भाई हैं चंदन सिंह जो सांसद हैं।
मेरा सूरज भान जी पे कितना भरोसा था भाई, मुझे लगता है इस बात का प्रमाण आप स्वयं दे सकते हैं। जब पिछली बार जब हम लोग ऐसे ही बैठे थे तो उस वक्त आपने इन्हीं को लेकर एक सवाल मुझसे किया था, इनकी छवि को लेकर और इनकी वजह से किस तरीके से Lok Janshakti Party के ऊपर आरोप लगते हैं, उसको लेकर आपने ये सवाल किया था।
जी। हम्म। हम्म। जी।
और उस वक्त भी मैंने प्रमुखता से आ, मैंने इनका संरक्षण करते हुए इनकी पक्ष में अपनी बातों को रखा था। और सही कहा आपने अपने प्रश्न में, मेरा इन पे ऊपर बहुत ज़्यादा विश्वास था और मैं मानूंगा कि इन्होंने पापा के निधन के बाद सूरज भान जी ने मेरी बहुत मदद की।
हम्म।
मेरे लिए शायद इस चुनाव को इस तरीके से अकेले लड़ना संभव नहीं होता अगर सूरज भान जी, जिनको हम लोग दादा बुलाते हैं, अगर दादा अगर उस वक्त साथ में नहीं होते। आ, सीटों के बंटवारे में इनकी बहुत अहम भूमिका थी। ये वो दौर था जब दस दिन के लिए आ, जो मुखाग्नि देने वाला लड़का होता है वो घर से बाहर नहीं निकल सकता। तो उस दौरान कौन से क्षेत्र से कौन चुनाव लड़ेगा, कैसे लड़ेगा, रोज़ रात मेरी इनसे बातचीत होती थी। दिन भर ही अपना होमवर्क करते थे, सीटों के बंटवारे को लेकर, सारी चीज़ों को लेकर रात में हम लोग बैठते थे, फ़ोन पे बातचीत करते थे।
फिर दादा क्यों चले गए छोड़ के?
तो दादा पर मुझे बहुत ज़्यादा विश्वास था, पर वही मुझे इस तरीके से धोखा दे देंगे। और पार्टी तो एक तरफ भाई परिवार को तोड़ने में, और मैं बोलूँगा इस बात को, परिवार को तोड़ने में मुझे हनुमान कहा जाता है भाई आज की तारीख में सही मायनों में ये मेरे पिताजी के हनुमान थे। पर हनुमान ने हमेशा प्रयास किया कि कैसे परिवार एकजुट रहे। हनुमान तो माता सीता को ढूंढने और लंका दहन करने के लिए जाने गए, पर आपने राम लक्ष्मण को ही अलग करने का आपने काम कर दिया।
सूरजभान जी से आपकी आखिरी दफा बातचीत कब हुई थी?
मेरी इस पूरे प्रकरण से, मतलब मेरे बीमार होने से मुझे लगता है दो दिन तीन दिन पहले इसी कमरे में आए थे, यहीं पे बैठे हुए थे, यहीं पे मेरी उनसे बातचीत हुई थी।
हम्म।
और उस वक्त चाचा की गतिविधियों को ही लेकर वो चिंतित थे। पूछेगा आप उनसे, क्या उन्होंने आकर मुझसे डेढ़ घंटा दो घंटा यहाँ पे बैठ के बात नहीं की कि अरे वो पता नहीं किस बात को लेकर नाराज चल रहे हैं। आज अगर मैं सही में मैं इस बात को मैं बोल दूं ऑन कैमरा कि उस दिन उन्होंने चाचा को लेकर मेरे बारे में क्या क्या बातें कही, तो उन दोनों के रिश्तों में दरार आने की बात आ जाएगी। क्या क्या नहीं बोला उन्होंने कि चाचा क्या बोलते हैं नहीं बोलते हैं। और ये देखिए, ये कहीं ना कहीं ना कुछ लोग, अब मैं सोचता हूँ तो मुझे समझ में आता है, कुछ लोग ऐसे रहे हैं जिन्होंने मेरे पास आकर चाचा की बुराई करते थे और चाचा जी के पास जाकर मेरी बुराई करते थे। और इसीलिए पूछिएगा, मैंने स्पष्ट रूप से मैंने इस बात को बोला था कि देखिए चाचा जी के बारे में मैं एक शब्द नहीं सुनूंगा, वो मेरे चाचा हैं, उनको मुझसे शिकायत है, मुझे उनसे शिकायत है, मैं बंद कमरे में निपटाऊंगा। बट कुछ लोग जो उस माहौल का फायदा उठाना चाहते थे कि अरे जाके हम चाचा के बारे में बोलेंगे तो ये भड़केगा।
सूरजभान सिंह उन लोगों में से एक थे।
बिल्कुल मेरे पास आकर उन्होंने क्या कुछ नहीं बोला उस दिन चाचा जी के बारे में।
और अभी से ही नहीं, उनके बोले कि हमारे हमसे बेहतर कौन जानता है उनको, हम नहीं जानते वो इतने सालों से पार्टी में क्या कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, अध्यक्ष रहते हुए उन्होंने क्या कर लिया, चुनाव लड़ाने की उनकी प्रक्रिया क्या रही, कैसे रही, क्या क्या नहीं उनके ऊपर उन्होंने आरोप लगाए, आज किस लालच में वो पार्टी से अलग होने की कोशिश कर रहे हैं, पापा के रहते हुए उनकी क्या भूमिका रहती थी, उनके क्या षड्यंत्र रहते थे, क्या क्या चीज़ें उस दिन सूरज भान जी ने मुझे नहीं बोली। मिलेंगे कभी तो पूछेगा उनसे कि इस कमरे में बता दें वो ईमानदारी से उन्होंने मुझे क्या क्या नहीं बोला। और आज जिस तरीके से लोकसभा के मैंने मैंने बोला विधानसभा के चुनाव में दादा ने मेरी बहुत मदद की सीटों को के बंटवारे में, चंदन सिंह जी उस वक्त
तो ये पूरे चिट्ठी प्रकरण के बाद, अलग होने के बाद आपने सूरजभान सिंह को फ़ोन किया? नहीं।
मेरी नहीं मम्मी की बात हुई, क्योंकि मेरा फ़ोन तो किसी ने उठाया नहीं, बट इस पूरे प्रकरण के बाद मम्मी की ज़रूर उनसे अगले दिन बात हुई। और उस दिन दादा ने इस बात को बोला कि नहीं नहीं भाभी कुछ नहीं है ऐसा, बस ये इनका था कि ये कि ये नेता बने वो बने, इसके लिए पारस चाचा नेता बने, तो इसीलिए हम लोगों को इनका साथ देना पड़ा, नहीं बनते तो ये अलग हो जाते, ये हो जाते, वो जाते।
कौन नेता बने? हाँ।
उस दिन मम्मी से भी इन्होंने लंबी बातचीत की और उस वक्त इन्होंने बोला कि नहीं पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग ही रहेंगे, आप इस बात के लिए मत सोचिए। बस इनको बस ये था कि ये नेता सदन बन जाए, ये बन जाए, मंत्री बनने का है थोड़ा। तो मम्मी बोली बनना है तो भाई बने, क्या दिक्कत है उसमें, हम लोग कहाँ मना कर रहे हैं, हमसे बात तो करें एक बार। तो बोले कि नहीं नहीं मैं इनको लेके आऊँगा, हम लोग बैठेंगे। ये मम्मी से बात हुई अगले दिन, और ये उस वक्त की बात है जिसके दो दिन के बाद इन्होंने स्वयं जाकर ये कार्यकारी अध्यक्ष बन गए और इनके नेतृत्व में उस ग्रुप के लोक जनशक्ति तथाकथित उस का जो ग्रुप है उसके ये अध्यक्ष बन गए जाकर। तो मम्मी से बात करके जो व्यक्ति, उनको मम्मी को भी दुख था कि भाई जब मुझे इस तरीके से इन्होंने कहा कि मैं आ रहा हूँ बैठ के बात करेंगे, सूरज भान जी की वाइफ जो मेरी बहन के समान है, दादा की वाइफ वीना देवी, उन्होंने मुझे फ़ोन कर कर बोला कि नहीं ये बहुत गलत हो रहा है, मैं इसका विरोध करती हूँ।
हम्म।
संभवतः शायद वो उस दिन जो जो सो कॉल्ड राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक हुई सात आठ लोगों के साथ, उसमें जाकर शायद उन्होंने अपना विरोध भी दर्ज कराया। तो हम लोग के तो संबंध इनसे, इनके परिवार से रहे हैं। चंदन सिंह का चुनाव लड़ने का कारण ही ये रहा कि सूरज भान जी के भाई थे, बट उसके बाद ये परिवार को ही तोड़ देंगे इस तरीके से, भाई को भाई से अलग कर देंगे। भाई मैं आपको बोलता हूँ ईमानदारी से सौरभ भाई, मुझे जहाँ इस बात की तकलीफ है सबसे ज़्यादा कि चाचा अलग हुए, मुझे बहुत ज़्यादा इस बात की तकलीफ है कि मेरे बेटे समान मेरा भाई मुझसे अलग हुआ। आपने तो मुझसे मेरी पूरी दूसरी पीढ़ी ही छीन ली ना, अगली पीढ़ी। मैंने आज तक घर में, मैं आपको जो तस्वीरें दिखा रहा था, दिन त्योहार हम लोग कैसे मनाते थे, चाचा चाचा के बच्चे, यही ना परिवार होता है। तो मेरे आगे मेरी जनरेशन में कौन था? मेरे यही भाई थे ना, कृष्ण था, प्रिंस था, मुस्कान थे, ये इनके बच्चे, हम सब के बच्चे मिलके आपस में खेलते कूदते, होली दिवाली पे मिलते। आपने तो मेरी पूरी अगली पीढ़ी ही छीन ली, मुझसे पूरा परिवार ही खत्म करवा दिया।
महबूब अली कैसर, आ, इसको लेके हमने पहले भी चर्चा की कि बड़ी कहानियाँ चलती हैं कि 2014 में उन्हें कैसे टिकट मिला, और जब हम 2019 के चुनाव में भी गए थे तब भी ये खबरें आ रही थी कि इनका टिकट काटा जा सकता था, कट सकता था, लेकिन नहीं काटा गया। कांग्रेस की एक लंबी पृष्ठभूमि से आपकी पार्टी में आए थे और इनके बेटे विधानसभा चुनाव में आरजेडी से चुनाव लड़े। महबूब अली कैसर से आपकी बिल्कुल भी नहीं बनती थी?
शायद मेरे अलावा उनकी किसी से नहीं बनती थी।
हम्म।
और इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि अब अब नहीं समझ में आता कि आप किस पे विश्वास करें।
हम्म।
लालच, प्रलोभन, पापा हमेशा बोलते थे कि खून से ज़्यादा गहरा रिश्ता विचारों का होता है।
हम्म।
तो मुझे था कि शायद ये वैचारिक तौर पर ये हम लोग के पक्ष में इतना ज़्यादा है, तो इसीलिए जहाँ एक तरफ मुझे खून के रिश्तों का दुख हुआ, वहीं वैचारिक तौर पर मुझे सबसे ज़्यादा कैसर साहब का ही दुख हुआ। आज वो जिनके साथ खड़े हैं, और अब पता नहीं अब आज की तारीख में भी वो उनके साथ भी हैं कि नहीं, बट पारस चाचा, उन्होंने आज उनसे पूछेगा कभी कैसर साहब से किसकी वजह से उनको टिकट मिला। और मैं मानता हूँ कि कैसर साहब अल्लाह पर यकीन रखने वाले में से हैं, वो नमाज़ पढ़ते हैं बाकायदा, वो विश्वास रखते हैं, वो झूठ नहीं बोलेंगे दिल पे हाथ रख के, इतना मैं मानता हूँ। आज उनसे पूछेगा ना कि भाई आपको किसने टिकट दिलाने का काम किया था 2019 में और कौन आपके खिलाफ खड़ा था।
हम्म।
पारस चाचा ने एड़ी चोटी का जोर लगा लिया था कि कैसर साहब को 2019 में चुनाव लड़ने का मौका नहीं मिले। रात में ढाई बजे मुझे याद है, पापा तो अब नहीं है, बट अगर मम्मी से आप पूछना चाहें, सब लोग सो गए थे, डेढ़ बजे मैंने पापा को उठाया था नींद से, क्योंकि अगले दिन सुबह चाचा जिसको टिकट देना चाह रहे थे उनकी पटना में ज्वाइनिंग थी, उनको सिंबल मिलना था। और मुझे ये बात मैं मैं मैंने बार बार बोला, मैं संगठन का आदमी हूँ, मुझे अक्सर मुझे कुछ कंजर्वेटिव चीज़ें जो रूढ़िवादी हैं वो मुझे जचती हैं। मुझे था कि भाई मेरा सिटिंग सांसद रहा, मैं क्यों इनकी टिकट काटूँ। उन पाँच सालों में इन्होंने पार्टी गति विरोधी कौन सी ऐसी एक्टिविटीज़ की हैं जिनकी वजह से मैं इनका टिकट काटूं, और जो नया व्यक्ति आ रहा है उस पर मैं क्यों इतना विश्वास करूं।
हम्म। कौन था वो नया व्यक्ति?
वो चर्चाओं में था उस वक्त, अभी अब क्या ही अब उसका जिक्र करें, चर्चाओं में था, अगले दिन उनकी ज्वाइनिंग का था, मिलन समारोह के पोस्टर्स लग चुके थे।
हम्म।
तो बहरहाल अब वो दूसरी पार्टी से विधायक हैं, तो मैं उनका मैं ज़्यादा जिक्र अभी इस मंच में नहीं करना उचित है। बट रात में डेढ़ बजे मैंने पापा को उठाया और फिर मैंने पूरी बात मैंने उनसे दोबारा कही। मैंने बोला कि मेरा दिल नहीं इजाज़त दे रहा और मुझे लगता है कि हम लोगों को कैसर साहब के साथ ही रहना चाहिए, पार्टी के साथ वो रहे हैं, पाँच साल समर्पण के साथ उन्होंने काम किया। ढाई बजे ये मेरा फ़ोन नहीं उठा रहे थे रात में जब मैं इनको फ़ोन कर रहा था कैसर साहब। फिर उसके बाद मैंने इनके अपने एक सहयोगी को मैंने इनके घर भेजा, तो फ़ोन क्यों नहीं उठा रहे थे, क्यों? क्योंकि ये नमाज़ पढ़ रहे थे उस वक्त। और मेरे सहयोगी ने जब ने जब इनसे मेरी बात कराई तो मैंने बोला कि चलिए अब आपकी दुआ कबूल हुई है, आप ही चुनाव लड़ेंगे 2019 का।
हम्म।
जमुई में, क्योंकि उस दिन रात में बात हुई, और जमुई में जब मैं अपने नामांकन के लिए गया उसमें कैसर साहब मौजूद थे। वहाँ पर जहाँ पर मैं ठहरता हूँ जमुई में, उसी कमरे में पापा मम्मी सबकी मौजूदगी में इनको नॉमिनेशन का ये लेटर, ये जो सिंबल होता है वो दिया गया, ए बी फॉर्म इनको पकड़ाया गया।
सिंबल दिया गया।
तो ये सारी, और एक व्यक्ति जो उनके खिलाफ था आज ही उनके साथ खड़े हैं लालच के लिए, और जिस व्यक्ति ने इनकी दुख की घड़ी में इनका साथ दिया, तो जब कोई आपको ऐसे धोखा दे तो बताए ना कि किस पे विश्वास किया जाए। फिर
Prince Raj आपके भाई समस्तीपुर के सांसद बाई इलेक्शन से जीते, यहाँ जिस ड्राइंग रूम में बैठ के हम लोग बातचीत कर रहे हैं, ये अमितेश जी तस्वीर खींच लीजिएगा। रामविलास जी के आपके सब बुजुर्गों की तस्वीर है मेरे ख्याल से, आपके दादा दादी, रामविलास जी, रामचंद्र जी और पशुपति जी, और रामचंद्र जी के बेटे हैं Prince Raj.
दादी, मझले पापा, छोटे पापा, हाँ
तो जब रामचंद्र जी का निधन हुआ जुलाई 2019 में मेरे ख्याल से, तो उसके बाद बाई इलेक्शन में आपके भाई रामचंद्र जी के बेटे Prince Raj चुनाव जीतते हैं और उसके बाद उनको पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष भी बनाया जाता है।
जी, 2019 में जी जी
Prince Raj पे मैं इसलिए भी खास तवज्जो चाहूँगा, एक तो वो वो उन सांसदों में से एक हैं जो अलग हुए। दूसरा, जब मेरी आपसे बिहार विधानसभा चुनाव मुलाकात हुई थी तब आप बड़े भरोसे से कि अच्छा पशुपति पारस जी उतने सक्रिय नहीं दिख रहे, लेकिन प्रिंस इन सब फैसलों में मेरे साथ हैं।
साथ है।
रामचंद्र जी को लेके आप हमेशा बहुत एक्स्ट्रा रेवरेंस के साथ, इज्जत के साथ बात करते थे। Prince Raj पर इल्ज़ाम भी लगे, फिर कहा गया कि वो ब्लैकमेलिंग का मामला है, फिर ये हुआ कि फिर बाद में इस तरह की बातें भी हुई कि नहीं वो आपके विशेष सहयोगी के कहने पर ये मामला इतना उलझा और उछला। तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप थोड़ा सा विस्तार से बात करें।
मैं प्रिंस पर आऊँ, मैं रामचंद्र चाचा का एक जिक्र ज़रूर करना चाहूँगा। अगर धरती पर आज की तारीख में, कलयुग में अगर कोई साक्षात, अगर कोई लक्ष्मण का जीता जागता स्वरूप है तो वो रामचंद्र चाचा ही थे।
हम्म हम्म
और मैंने उनसे ज़्यादा समर्पित व्यक्ति परिवार के लिए, भाई के प्रति ऐसे अंधविश्वास वाला व्यक्ति मैंने और कोई नहीं देखा।
हम्म
पापा के रहते हुए जिस तरीके से साई की तरह रामचंद्र चाचा साथ में रहे, पापा की गैर मौजूदगी में जब पापा नहीं होते थे जिस तरीके से वो मम्मी का, मेरा, मतलब मम्मी को कहने के लिए वो भाभी बोलते थे, बट वो मानते उनको माँ से भी बढ़कर थे।
हम्म
शायद उन्होंने अपनी मेरी दादी के साथ इस तरीके से इज्जत और वो नहीं किया हो। और मम्मी के अच्छे दोस्तों में से भी थे।
हम्म
घंटों आना, बैठना, अपने दुख सुख उनके साथ खोलना, मतलब मेरे लिए वो आज की तारीख में मैं देखता हूँ, और जब मैंने इतने धोखे खाए हैं तो शायद उनके जीते जी शायद मैं कभी नहीं समझ पाया, बट अगर आज मैं देखूँ तो शायद मेरे लिए वो भगवान का स्वरूप थे। और अगर आज वो होते तो मुझे नहीं लगता कि परिवार पार्टी में जो परिस्थितियाँ पैदा हुई हैं वो इस तरीके से कभी उनके जीते जी वो कभी ऐसा नहीं होने देते।
हम्म।
उनके बेटे ने ऐसा क्यों किया प्रिंस ने, ये मैं भी नहीं समझ पाया, क्योंकि प्रिंस उन्हीं का नहीं मेरे लिए भी वो बेटे की तरह ही था। हम दोनों में कुछ पाँच छः साल का एज डिफरेंस है। और मुझे याद है कि जब मैं कॉलेज में होता था और प्रिंस के वो आखिर के स्कूल के दिन, अभी भी आप देखेंगे गोल मार्केट में इसका स्कूल था, वहाँ पे गार्जियन के तौर पे शायद मेरा ही नाम होगा।
इसकी हर रिपोर्ट कार्ड्स मैंने साइन की, इसकी पीटीए मीटिंग्स में मैं जाता था, चाचा चाची कभी नहीं जाते थे इनकी पीटीए मीटिंग्स में, उसमें मैं जाता था। और बचपन में इसको मैंने पढ़ा है, मेरी बायोलॉजी अच्छी थी, बायो में इसको बैठ के मैं बचपन में इसको पढ़ाता था, मैथ्स में इसको बचपन में बैठ के मैं पढ़ाता था। तो मेरे लिए वो बेटे की तरह था। और आपने हम दोनों को व्यक्तिगत तौर पर भी देखा है और आपसे जितनी बार भी जिक्र हुआ, आपने वो विधानसभा के भी चुनाव का, मेरा इसके ऊपर वही अंधविश्वास था कि कुछ हो जाए मेरा भाई है, ये मुझे धोखा नहीं देगा। और मुझे मज़ा आता था, मुझे ऐसा लगता था I was living my parenthood with Prince. और जैसे पापा ने जो चीज़ें मेरे साथ की, मैं इसके ऊपर मैं करता होता था। 2014 में जब हम लोग जीत के गए तो पापा मुझे सिखाते थे कि अरे ऐसे जाके क्वेश्चन लगाना है, सामने मार्शल है, ये करना है, वेल में जाके इस तरीके से कर सकते हैं, ये कर सकते हैं। जो जो पार्लियामेंट्री प्रोसेसेस पापा ने मुझे सिखाए वो मैं प्रिंस को सिखाता था 2019 में, क्योंकि तब पापा राज्यसभा में चले गए थे।
हम्म।
तो मैं पापा की भूमिका में अपने आप को देखता था, मैं वो मज़ा आता था। हम लोग आप कभी भी देखेंगे, हम लोग एक प्लेट में खाते थे। कितनी बार हम लोगों को सेंट्रल हॉल में टोका गया प्रिंस और मुझे कि अरे तुम लोग एक साथ ही खा रहे हो, ये कर रहे हो, वो कर रहे हो। तो इससे ज़्यादा खूबसूरत हम दोनों का जो रिश्ता था हो नहीं सकता था। और मुझे घमंड था, गर्व था। पार्लियामेंट में जब हम दोनों साथ चलते थे, लोग बोलते थे अरे you look like twin brother, तुम दोनों एक जैसे पहनते, ओढ़ते, दिखते, बोलते हो। मुझे गर्व होता था कि मेरा भाई एक ऐसा है जिसको कि लोग पसंद करते हैं, उसके बारे में अच्छी बातें करते हैं। वो ऐसा कर लेगा भाई, मतलब मैं सबसे ज़्यादा अगर मैं किसी बात को लेकर इमोशनल होता हूँ, टूटता हूँ, दुखी होता हूँ, वो सिर्फ प्रिंस का विषय है। एक लंबा समय हम लोग का भी, हम लोग को साथ बिताना था।
तो आपको उस चिट्ठी से ही पता चला कि प्रिंस भी आपके बागी खेमे में, आपके विरोधी खेमे में चले गए हैं?
हम्म हम्म
उससे पहले आपकी या उस प्रकरण के बाद बातचीत हुई प्रिंस से?
बिल्कुल नहीं। मैं जब बीमार था तो प्रिंस का मुझे ज़रूर बीच में फ़ोन आते थे। The initial days when I was not well, तो इनिशियल डेज़ में मुझे प्रिंस के फ़ोन आते थे। और मुझे याद है जब मेरा तीसरे और चौथे दिन का फीवर था तो उस दिन मेरी प्रिंस से बात हुई थी। एंड because मैं मान के चल रहा था कि मुझे कोविड हुआ है, मैं मुझे नहीं था कि टाइफॉइड भी हो सकता है या कुछ, मान के चल रहा था। और सेकेंड वेव में कोविड को लेकर कई तरीके की नई बातें पता चली कि भाई तुरंत नहीं रजिस्टर होता है, हाँ, और आरटीपीसीआर में नहीं रजिस्टर होता है।
सिम्टम्स बहुत सारे वेरिएशन जी।
तो प्रिंस ने भी मुझे उस दिन जब चौथे पाँचवें दिन प्रिंस का फ़ोन आया तो ही सेड कि नहीं नहीं भैया कोविड ही होगा, आप प्लीज़ आप आइसोलेटेड ही रहिएगा, जैसा पूरा चल रहा है आप वैसे ही रखिएगा। आज मुझे लगता है कि पता नहीं क्या वो मुझे फीड कर रहा था, आप आइसोलेटेड ही रहिएगा। उसने अपनी मदर का, मेरी चाची का उन्होंने उसने उदाहरण दिया, बोलता कि मम्मी का तो नाइन्थ डे जाके पता चला हमको कि उनको कोविड हुआ है, क्योंकि मैं तब तक चार बार आरटीपीसीआर करवा चुका था, मेरा हमेशा नेगेटिव आता था। तो बोलता कि नाइन टेन डे भी जाके कभी कभी पता चलता है। तो मेरी आखिरी बार मेरी उससे बात उसी वक्त हुई एंड he said कि नहीं नहीं भैया आप आइसोलेटेड ही रहिएगा, ध्यान रखिएगा ये वो। और उसके बाद से मेरी प्रिंस से कभी बात नहीं हुई। आज मुझे लगता है कि क्या ये मुझसे फिलर ले रहे थे कि हाँ इसको पक्का इसको कोविड ही है ना, अगर है तो ये 20-25 दिन तो ये घर से बाहर निकलेगा नहीं, आइसोलेशन में बाय डिफ़ॉल्ट इसको रहना पड़ेगा। और उस वक्त पीठ पीछे ये सारा षड्यंत्र रचा गया। मैं मानना चाहूँगा कि प्रिंस ने उस दिन सही में मेरे हालचाल के लिए उसको चिंता थी इसलिए फ़ोन किया, बट आज जब मैं सोचता हूँ तो दुविधा आती है मेरे मन में कि क्या वो मुझसे ये जानना चाह रहा था कि मैं आइसोलेशन में हूँ कि नहीं, ताकि ये लोग बाहर निकल कर इस सारे षड्यंत्र को अंजाम दे सकें।
तो हाँ, मेरी आखिरी उससे जब बातचीत हुई और उसके बाद से, बल्कि बीच में मुझे लगा भी, क्योंकि मेरा फीवर 103 104 लगभग 18 दिन चला, तो मुझे था भी कि भाई इतने लंबे समय तक, और उस वक्त जब आप फीवर में होते हैं इतना वीकनेस होती है कि किसी से बात करना तो दूर, आपको टीवी में अकेला ही कमरे में लेटा रहता था और मैं आइसोलेशन के, मैं एक्चुअल में कोरोना प्रोटोकॉल्स फॉलो कर रहा था, मुझे डर था कि गलती से भी परिवार में किसी और को मेरी वजह से नहीं हो। तो बट उसके बाद फिर प्रिंस का जब फ़ोन नहीं आता था, बीच में एक दो बार मुझे लगा, I thought also कि मैं फ़ोन करता हूँ, मैं मैसेज करता हूँ, बट वीकनेस इतनी थी कि मेरी खुद की हिम्मत नहीं हुई। और उसके बाद the next thing that I came to know was seeing that picture and knowing about the meeting with the honourable speaker.
एक तो सांसद पशुपति पारस हो गए जिनके सब दावे और विस्तार से बात हुई, वीणा देवी वैशाली से सांसद।
Veena Devi ji just like Kaisar, मैंने कैसर जी के प्रकरण में मैंने इस शब्द को मैंने नहीं जोड़ा था, इस वाक्य को, बट जस्ट लाइक कैसर साहब, वीणा देवी जी भी उनमें से थी जिनसे मेरी निरंतरता में बातचीत और मुलाकातें होती थीं। और मुझे भी अच्छा लगता था कि ये दो प्रोएक्टिवली ऐसे मेरे दोनों सांसद थे। For that matter even Chandan भी, आ, आ, उनका भी बहुत ज़्यादा आना जाना होता था। मैं उनके घर यहीं बगल में फिरोजा रोड में ही वो रहते हैं, मैं उनके घर जाता था। हाल जब उनकी तबीयत ठीक नहीं थी उस वक्त भी मैं उनके घर गया। ये उन लोगों में से थे जो प्रोएक्टिवली एक एफर्ट रखते थे पार्टी के कार्यक्रमों में शामिल होने का, नीतियों में अपने इनपुट्स देने का, मुझसे व्यक्तिगत निरंतरता में बातचीत और मुलाकातें करने का। वीणा जी मुझे कई बार मेरे मोबाइल पर फ़ोन करती थी, उनकी बेटी जो हमारी पार्टी की प्रत्याशी थी उनसे मेरी डायरेक्ट बात होती थी। घर पर वो बहुत बार आती थी और बहुत उनसे मेरी मुलाकातें होती थीं और, और उनके वो दावे कि कुछ हो जाए, ये भी उन्हीं लोगों में से हैं जो मुखरता से, प्रमुखता से चाचा जी के खिलाफ मेरे सामने बातों को रखते थे। और जैसा मैंने कहा कि इन सब बातों पर मैंने पूरी तरीके से पूर्ण विराम मैंने लगा रखा था और कोई भी बोलता था तो मैं तुरंत टोकता था कि देखिए मेरे परिवार की बातें हैं और उनकी एक अपनी कार्यशैली रही है और उनकी पचासों साल से रही है, भाई अब मैं नहीं बदल सकता, किसी की एक वे ऑफ वर्किंग हो जाता है, उनका वे ऑफ बोलना होता है, तो मैं नहीं। बट ये और भी बहुत तरीक़ों से आके इनसे मेरी मुलाकातें होती थी, इनकी अपनी चिंताएं होती थी, इनकी सुपुत्री को लेकर कि कैसे उनको पार्टी में आगे प्रमोट किया जाए, उसको लेकर इनकी मुलाकातें होती थी। इनके हस्बैंड जो पूर्व एमएलसी हैं दिनेश जी, उनके बारे में काफ़ी बातें करती थी, उनके भविष्य को लेकर ये सब। तो इनसे मेरी रेगुलर मुलाकातें होती थी, बट उसके बाद भी अब पता नहीं क्या कारण रहा कि अलग हुई।
Chirag Paswan जी, आप विस्तार से बता रहे हैं कि मैंने इस पे भरोसा किया, इस पे भरोसा किया, इसने धोखा दिया, इसने धोखा दिया। सियासत का एक हमें बड़ा अनिवार्य नियम लगता है, I might be wrong, कि पॉलिटिक्स में आप ये कंप्लेन नहीं कर सकते कि ये मेरे साथ पॉलिटिक्स हो गई, वो तो बुनियादी नियम है।
बिल्कुल बिल्कुल भाई, मैं तो आज कोई कंप्लेन ही नहीं कर सकता हूँ, मैं तो किसी तीसरे पे आज नहीं उंगली उठा सकता हूँ, मेरी तो वो हैसियत ही नहीं है किसी भी तीसरे पे उंगली उठाने की।
आपको हर तरह के घात प्रतिघात के लिए, हाँ,
JD(U और बाकी सारे तो प्रकरण बहुत दूर के हैं, कैसर साहब बहुत दूर के हैं। जब मेरे अपने चाचा, मेरे अपने भाई ने ही धोखा दे दिया, तो मेरी आज की तारीख में कोई हैसियत नहीं है कि मैं किसी पे मैं उंगली उठाऊं या किसी को मैं दोष दूं।
कई टिप्पणीकार कहते हैं कि चिराग ये सब बातें बता के जनता की सहानुभूति बटोरने की कोशिश कर रहे हैं, बार बार कह रहे हैं कि चाचा ने धोखा दिया, भाई ने धोखा दिया। लेकिन दूसरा पक्ष है जो ये कहता है कि चिराग किसी की सुनते ही नहीं थे, अपनी चलाते थे और चिराग को चलाते थे उनके मित्र सौरभ पांडे।
भाई अगर मैं किसी की सुनता नहीं तो इन पांच सांसद और इनके साथ प्लस राष्ट्रीय कार्यकारिणी के चार और सदस्य, इन नौ लोगों को छोड़कर आप मुझे बताइए ना कि बाकी की 95 परसेंट पार्टी आज मेरे साथ क्यों खड़ी है।
हम्म।
हमारी राष्ट्रीय कार्यकारिणी में हमारी पार्टी का संविधान कहता है कि राष्ट्रीय कार्यकारिणी की body is a minimum of 75 people, जिसमें एक राष्ट्रीय अध्यक्ष होता है, एक हमारे राष्ट्रीय प्रधान महासचिव जो खालिक साहब हैं वो होते हैं, सोलह हमारे राष्ट्रीय महासचिव होते हैं, सोलह हमारे सचिव होते हैं, पंद्रह हमारे राष्ट्रीय प्रकोष्ठों के राष्ट्रीय अध्यक्ष होते हैं और छत्तीस स्टेट और यूटी के अध्यक्ष होते हैं और छः उपाध्यक्ष होते हैं राष्ट्रीय।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये मिलाकर ये बॉडी लगभग पिचहत्तर के आसपास की ये बॉडी होती है, और मिनिमम ऑफ पिचहत्तर ऊपर जा सकती है।
हम्म।
इस बॉडी में आज की तारीख में छियासठ, सिक्सटी सिक्स लोग आज की तारीख में मेरे साथ हैं।
हम्म।
नौ उन लोगों को छोड़ दें जिसमें एक पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सूरज भान जी, पांच तो ये सांसद ही हो गए, एक हमारे प्रकोष्ठों के अध्यक्ष, हमारे लेबर प्रकोष्ठ के अध्यक्ष और दो हमारे प्रदेशों के अध्यक्ष, दिल्ली प्रके, दिल्ली प्रदेश के और जम्मू कश्मीर प्रदेश के।
हम्म।
हमारे 36 जो राज्य और you, union territories हैं उसमें से देखें तो हम लोगों ने लद्दाख में नियुक्ति अभी तक हम लोग कर ही नहीं पाए, तो वो वेकेंट थी लंबे समय से।
हम्म।
बाकी 35 में से 33 मेरे साथ खड़े हैं। तो आप मुझे बताएं ना, आज की भी तारीख में बिहार में आप देखें तो मात्र चार जिला अध्यक्ष जो कि इन्हीं की लोकसभा से आते हैं, वो भले वैशाली के हों या खगड़िया से कैसर साहब के हों या समस्तीपुर के हों, जो इन्हीं की लोकसभा से आते हैं या नवादा के हों, उनको छोड़कर सारे के सारे जिला अध्यक्ष आज की तारीख में मेरे साथ हैं।
हम्म।
तो अगर मैं इतना ही एरोक्रेटिक होता, एरोगेंट होता, नहीं मिलता जुलता, नहीं बातचीत करता, तो क्यों ये लोग मेरे साथ खड़े हैं? और होता क्या ना भाई कि बाद में ना जब जब आपको एहसास होता है कि आप गलत हैं तो आप ये नैरेटिव सेट करने लगते हैं।
हम्म।
और अगर आप Paras चाचा को आप देखें तो इन्होंने निरंतरता में अपने गोल पोस्ट चेंज किया। सबसे पहले इन्होंने कहा कि पार्टी में टूट हो गई है, कि हम लोग अलग हो गए हैं पांच सांसद। फिर इनको किसी ने जानकारी दी होगी कि भाई दल बदल कानून ये कहता है कि जो गुट अलग होता है अगर वो दो तिहाई की बहुमत से अगर अलग नहीं हो तो तो सदस्यता ही चली जाती है, बट क्योंकि ये लोग दो तिहाई वाले थे तो आप अलग हो सकते हैं, आपकी सदस्यता रिटेन होगी, बट दल बदल कानून एंटी डिफेक्शन लॉ ये कहता है कि अगर जिस पार्टी से आप अलग हुए उसमें एक भी सदस्य रहता है तो पार्टी और पार्टी का सिंबल उस व्यक्ति के नाम पर होता है।
हम्म।
तो इन्होंने गोल पोस्ट चेंज किया कि भाई सिंबल और पार्टी तो इसको इसके पास रह जाएगी। तो नेक्स्ट गोल पोस्ट आया कि अब हम लोग पार्टी में नेतृत्व परिवर्तन कर रहे हैं, हम लोगों को दिक्कत नहीं है, बट हम हम लोग को इससे दिक्कत है क्योंकि ये सुनता नहीं, बात नहीं करता।
हम्म।
अब हम लोग नेतृत्व परिवर्तन कर रहे हैं। नेतृत्व परिवर्तन का इन्होंने क्या प्रोसेस बताया जो इन्होंने इलेक्शन कमीशन को सबमिट किया, वो कागज है मेरे पास। इलेक्शन कमीशन में इन्होंने सेकंड पैराग्राफ में इस बात को लिखा है कि नए राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव होना जरूरी था। क्यों? क्योंकि पिताजी के उस वक्त उसमें इन्होंने लिखा कि हमारे फाउंडर प्रेसिडेंट आदरणीय Ram Vilas Paswan जी के निधन के बाद से ये पद खाली था, इसलिए नए अध्यक्ष का चुनाव होना जरूरी था और इसीलिए ये लोग राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक बुलाकर नए अध्यक्ष का ये लोग चुनाव कर रहे हैं, जो कि सरासर गलत है। पांच नवंबर 2019 को Lok Janshakti Party के अध्यक्ष के तौर पर मुझे चुना गया था। उस वक्त हमारे पार्टी के संस्थापक आदरणीय Ram Vilas Paswan जी उस बैठक में मौजूद थे और हमारी पार्टी का संविधान इस बात को क्लियरली बोलता है कि जो भी अध्यक्ष चुना जाता है उसका कार्यकाल पांच साल के लिए होता है और इन पांच सालों में सिर्फ दो ही कारणवश एक नए अध्यक्ष का चुनाव हो सकता है, या तो मौजूदा अध्यक्ष का निधन हो या वो स्वेच्छा से रिजाइन रिजाइन करें। जिस तरीके से मेरे पिताजी ने, उनका भी कार्यकाल 2020 तक का था, बट 2019 में स्वास्थ्य कारणों से, हेल्थ रीजंस देते हुए पापा ने रिजाइन किया और मुझे नया अध्यक्ष चुना गया।
हम्म।
तो जो इन्होंने इलेक्शन कमीशन में दिया है डॉक्यूमेंट, और ये सब जानते हैं क्योंकि पांच नवंबर को मेरा चुनाव हुआ, नौ नवंबर को इलेक्शन कमीशन को हम लोगों ने दिया और वो मीडिया में चर्चा का विषय था, जिसका उदाहरण आपने भी दिया कि चाचा उसमें कम समय के लिए आए, वो मीडिया में भी आया कि भैया एक नया अध्यक्ष चुन लिया गया।
हम्म। हम्म।
तो ये कहना, तो पहली बात तो यही गलत है। उसके बाद इन्होंने नया गोल पोस्ट इन्होंने चेंज किया, उसके बाद इन्होंने बोलना शुरू किया कि अरे नहीं ये एरोगेंट है, पार्टी के लोग इससे खुश नहीं है। भाई पार्टी के लोग खुश नहीं है तो पिचानवे प्रतिशत नेशनल काउंसिल में, नेशनल एग्जीक्यूटिव की नहीं, मैं नेशनल काउंसिल की बात कर रहा हूँ, क्यों मेरे साथ है। नेशनल काउंसिल में हमारे सारे प्रकोष्ठों के प्रदेश अध्यक्ष, सारे प्रकोष्ठों के जिला अध्यक्ष, देश भर के जिला अध्यक्ष सब आते हैं। वो नाइन्टी परसेंट लोग मेरे साथ क्यों हैं आज की तारीख में?
लेकिन जो लोकसभा के स्पीकर हैं उन्होंने तो पांच लोगों के गुट को मान्यता दे दी, सब कुछ वहां पे आप मिले जाके?
सोशल मीडिया के मैं मिला, मैं मेरी स्पीकर साहब से मेरी मुलाकात हुई। स्पीकर साहब से मैंने इस बात का को मैंने प्रमुखता से रखा कि सर बिना मेरा पक्ष सुने हुए आपने ये डिसीजन कैसे आपने दे दिया। मैं मानता हूं कि भाई आप लोकसभा में बीसों और पार्टियों को आप हेड करते हैं, यकीनन हर पार्टी का संविधान आप जाने ये संभव नहीं है आपके लिए, बट पार्लियामेंट
कि उन लोगों का तो ये कहना है कि लोकसभा और लोकसभा की चीज़ें अलग अलग पार्टियों के संविधान के हिसाब से नहीं चलेंगी, वो तो लोकसभा की नियमावली के हिसाब से चलेंगी।
भाई लोकसभा की नियमावली वहां की प्रोसीडिंग्स को लेकर होती है, बट पार्लियामेंट में या असेंबली में पार्टी की एक्टिविटीज क्या होंगी वो संसदीय दल वो पार्टी का पार्लियामेंट्री बोर्ड डिसाइड करेगा।
हम्म। संसदीय दल का नेता कौन होगा? जी। हम्म।
और ये एक जनरल प्रैक्टिस रही है, इसका मेरी पार्टी का छोड़ दीजिए, मैं आपको एक नया उदाहरण देता हूं, भारतीय जनता पार्टी का रीसेंट उदाहरण कि मानसून सत्र से पहले इन्होंने भारतीय जनता पार्टी के बिहार प्रदेश के जो अध्यक्ष हैं संजय जायसवाल जी, उनको चीफ विप से हटाकर राकेश सिंह जी को इन्होंने चीफ विप बनाया।
संजय जायसवाल, हाँ जी।
कितने सांसद गए थे आदरणीय अध्यक्ष ओम बिरला जी से मिलने? उनको पार्टी की तरफ से सूचित किया गया कि अब पार्टी के चीफ विप ये होंगे, और ये प्रैक्टिस रही है, ये कोई पहली बार नहीं हुआ है। हम लोग, और जब पिछली बार जब मुझे जब चुना गया था तो मेरे कितने सांसद गए थे, पूछिएगा अध्यक्ष जी से। उस वक्त भी मेरी पार्टी के लेटर हेड पे लिख के गया था कि केंद्रीय संसदीय बोर्ड ने ये डिसाइड किया है कि Chirag Paswan संसदीय दल के नेता होंगे, महबूब अली कैसर चीफ विप होंगे, उपनेता होंगे बाकी लोग, ये पूरी सूची बन के गई थी। तो उस वक्त तो आपने नहीं बोला कि भैया पार्टी के एमपीज हैं, और पार्टी के सांसद विधायक भाई पार्टी नहीं होते, सांसद विधायक आते हैं जाते हैं। और Lok Janshakti Party देश की ऐसी पार्टी नहीं है जिसमें टूट हुई है, देश की हर पार्टी, दुनिया की हर पार्टी में ऐसी टूट होती है। 2005 में भी हमारे छह सांसद थे, but that set set of six MPs were totally different to this set of six MPs. उस वक्त हमारे हाजीपुर से हमारे सांसद, हमारे नेता आदरणीय Ram Vilas Paswan जी थे, आज हाजीपुर से हमारे सांसद पशुपति कुमार पारस जी हैं। उस वक्त समस्तीपुर से हमारे सांसद रामचंद्र पासवान जी थे, आज Prince Raj हैं। उस वक्त वैशाली से हमारी सांसद वीणा देवी अलग थी, इस वक्त अलग है।
तो आपके इन सब तर्कों पे क्या कहा ओम बिरला जी ने?
तो वो सांसद नहीं डिसाइड करते।
तो ओम बिरला जी ने क्या कहा जब आप लोग
उस वक्त मैंने उनको ये सारी बातें मैंने उनके समक्ष रखी कि सर ऐसे ऐसे है, और मेरी पार्टी का संविधान ही नहीं, पार्लियामेंट्री रूल बुक भी यही कहती है। पार्लियामेंट्री की भाई, पार्लियामेंट की अगर आप रूल बुक देखेंगे उसके अपेंडिक्स फोर का क्लॉज टू का सब क्लॉज एफ ये क्लियरली स्टेट करता है, उसमें लीडर की डेफिनेशन है, leader is a person chosen by the party. ये पार्लियामेंट की रूल बुक कहती है कि लीडर को पार्टी चुन के बताती है आपको। तो उस वक्त एक तर्क के तौर पर सिर्फ एक विषय जो, क्योंकि अध्यक्ष जी ने पूरी बात सुनी और सिर्फ उन्होंने एक तर्क दिया कि भाई चीफ विप जो होता है वो पार्टी और चेयर के बीच में कम्युनिकेट करने वाला सूत्रधार होता है।
कम्युनिकेशन करते?
तो मैंने कहा कि सर वो सूत्रधार महबूब अली कैसा, तो उन्होंने कहा कि आपके तो चीफ विप थे वहां पे, तो वही पार्टी की तरफ से कम्युनिकेट करते हैं।
महबूब अली कैसर आपकी पार्टी के चीफ विप थे,
विप या चीफ विप की भूमिका तभी होती है जब पार्लियामेंट सेशन में होता है। पार्लियामेंट जब सेशन में नहीं होता है तो ये सारे पद वैसे ही सस्पेंडेड चल रहे होते हैं, और पार्टीज कई बार इस बात को लिख कर देती हैं किसी भी सेशन से पहले, भले वो विंटर सेशन हो, मानसून सेशन हो, कोई भी सेशन हो, उससे पहले या बजट सेशन हो, लिख के देती हैं कि या तो जो एग्जिस्टिंग प्रणाली है उसको हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं, या जैसा भाजपा ने अभी लिख के दिया कि हम इसको चेंज कर रहे हैं, तो वो दिया जाता है। तो जब सेशन पार्लियामेंट में, जब पार्लियामेंट सेशन में नहीं होता है तो उस वक्त ये सारे पद वैसे ही डिसॉल्व चल रहे होते हैं। तो बहरहाल मुझे उस वक्त आश्वासन सकारात्मक मिला अध्यक्ष जी के द्वारा कि इस पर पुनः विचार किया जाएगा, बट क्योंकि इस मुलाकात को लगभग एक हफ्ता अब हो चुका है, वही मैंने कहा कि लगभग एक हफ्ता हो चुका है और अभी तक मुझे उनकी तरफ से कोई ऐसी जानकारी मिली नहीं है।
पुनः विचार हुआ? हम्म,
और अगर न्याय संगत उनकी तरफ से अगर मुझे मुझे जस्टिस नहीं मिलता है तो इस हफ्ते यकीनन हमारी पार्टी तैयार है, हम लोग न्यायालय जाएंगे और कोर्ट के माध्यम से इस चीज़ को रेक्टिफाई करवाया जाएगा।
ठीक है। आ, पिछला जो सवाल था उसमें एक शख्स का जिक्र आया और आपके विरोध में जो आपकी पार्टी के नेता या सांसद खड़े हुए हैं वो प्रकारांतर सीधे नाम नहीं लिया, लेकिन संकेत स्पष्ट थे कि वो आपके मित्र, आपके राजनीतिक सलाहकार सौरभ पांडे का जिक्र कर रहे थे।
जिक्र कर रहा है।
फिर सौरभ पांडे ने भी ट्विटर पर एक रामविलास जी की लिखी हुई चिट्ठी रिलीज की। आपका क्या कहना है इन सब बातों पे कि सौरभ पांडे Chirag Paswan को चलाते हैं, फैसले वो करते हैं, आप स्टैंप लगाते हैं?
देखिए, जैसे मैंने कहा कि अगर ये दिक्कत होती तो भाई ये एक जनरल परसेप्शन में ये दिक्कत होनी चाहिए थी। आज की तारीख में मेरी पार्टी में जब राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक हुई तो मेरे सारे नेता बोलते कि भैया देखिए सब ठीक है बट हमें इससे दिक्कत है। मैं यही बोल रहा हूँ कि भाई उस वक्त गोल पोस्ट चेंज किए गए।
कैसे मिले आप? थोड़ा सौरभ पांडे के बारे में दर्शकों को बता दीजिए, आपके कितने पुराने मित्र हैं।
नहीं, मुझे लगता है ये खैर ये बहुत ही एक पर्सनल, और मैं नहीं सहज होता हूँ बहुत ज़्यादा व्यक्तिगत चीज़ों को डिस्कस करना।
नहीं, पर चीजें सार्वजनिक हो गई हैं चिराग अब तो।
सौरभ मेरे व्यक्तिगत मित्र बहुत समय से रहे हैं और आज से नहीं, मुझे लगता है कि डेढ़ दो दशक के आसपास से मेरी उनसे, उनके पिताजी की मेरे पिताजी से बहुत अच्छी मित्रता थी।
उनके पिताजी कांग्रेस के एमएलसी रहे हैं
कांग्रेस के उनके एमएलसी रहे हैं, उनके आ, आ, क्या कहते हैं प्रदेश के उपाध्यक्ष उत्तर प्रदेश में वो रहे हैं।
उत्तर प्रदेश में। जी।
तो मेरे पिताजी और दोनों एक समाजवादी समाजवाद के दौर से निकले हुए नेता रहे हैं, तो पापा की उनसे बहुत अच्छी मित्रता उनके पिताजी से, और इसी कारणवश मेरी सौरभ से बहुत अच्छी मित्रता, उनसे अच्छी दोस्ती, और मेरे पर्सनल डोमेन में काम करने वालों में से सौरभ रहे हैं मेरे सलाहकार की भूमिका में, और उन्होंने ना सिर्फ मजबूती से पार्टी को आगे बढ़ाने का काम किया, ना सिर्फ उनसे राय मशवरा लेकर कई ऐसे निर्णय पार्टी के द्वारा लिए गए हैं जिसका हम लोगों ने सकारात्मक फल और पार्टी को आगे बढ़ते हुए हम लोगों ने देखने का काम किया। बहरहाल, अगर आपको किसी भी तरीके की दिक्कत किसी भी व्यक्ति विशेष से थी तो जब आप निरंतरता में आप मुझसे मुलाकातें या बातचीत या बैठकें करते थे तो उसका आप जिक्र करते ना, या मुझसे नहीं पापा से ही जिक्र करते, क्योंकि मुझसे तो आप कहते हैं कि मैं बात नहीं करता था, तो पापा को बोलते।
हम्म। तो इसका जिक्र करना था। हम्म।
और पापा का जो पत्र जो सौरभ ने किया उसमें पापा के विचार दिखते हैं कि किस तरीके से पापा भी सौरभ पर विश्वास करते थे।
हम्म।
भाई ये कभी चर्चा का विषय पार्टी या परिवार में आया ही नहीं जब तक ये नया गोल पोस्ट हम लोगों को देखने को नहीं मिला, जब तक इन लोगों ने बोलना नहीं शुरू किया कि अरे उनके एक साथी हैं वो डोमिनेट करते हैं।
अच्छा,
जबकि पार्टी में मैं बता रहा हूं कि पार्टी में मैं मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष होते हुए भी मैं कोई फैसला अकेले नहीं लेता, जिसका कारण था कि पापा मुझसे नाराज थे कि भाई तुम लोग अकेले क्यों नहीं लड़ते हो।
सबको आपने कहा कि सबको साथ ले, ठीक बात। चिराग, इस पूरी बातचीत के क्रम में आपके एक बयान का खूब जिक्र हो रहा है कि आपने कहा था बिहार चुनाव में, आपने कहा कि मेरा लक्ष्य था कि nitish kumar हारें और हमने उनकी सीटें कम करवा दी, सब कुछ। आप बार बार कहते थे कि नरेंद्र मोदी राम हैं और मैं उनका हनुमान हूँ। अभी पिछले दिनों कुछ टीवी इंटरव्यूज में भी आपसे पूछा गया था। इस पूरे प्रकरण के दौरान नरेंद्र मोदी सर, खुद नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री, उनकी सरकार या भारतीय जनता पार्टी का जो शीर्ष नेतृत्व है, उनकी तरफ से आपको कोई Political मैसेज कम्युनिकेट किया गया इस पार्टी में बगावत के बाद?
नहीं, अभी तक ऐसा कुछ नहीं। मेरे व्यक्तिगत संबंध ज़रूर हैं, सत्ता पक्ष हो विपक्ष हो सबसे। तो पर्सनल स्पेस में ज़रूर मेरी कई ऐसे भाजपा के बड़े नेता हैं जिनसे मेरी बातचीत हुई है। बट अगर औपचारिक तौर पर कहें कि कोई संदेश हो या कोई ऐसी जानकारी हो जो मुझसे ली गई हो या मुझे दी गई हो, ऐसा नहीं हुआ।
नहीं हुआ। दूसरी चीज़ मैं ये जानना चाहता हूँ कि बिहार विधानसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद आप NDA का हिस्सा हैं या नहीं, इसको लेकर एक बड़ा कोहरा सा रहा। एक NDA की मीटिंग हुई थी जिसमें आपको न्योता भेजा गया, फिर खबरें आई कि nitish kumar ने इस पर बड़ा एतराज़ किया, फिर आपकी तरफ से आ गया कि नहीं नहीं मैं स्वास्थ्य कारणों की वजह से या निजी कारणों की वजह से नहीं आ पाऊँगा।
जी।
तो चीज़ें तो गड़बड़ दिखी रही थी बिहार विधानसभा का नतीजा आने के बाद। ऐसा लग रहा था कि BJP को JD(U की ज़्यादा ज़रूरत है, सांसदों की दृष्टि से भी, बिहार में सरकार की दृष्टि से भी।
भाई ये अब भारतीय जनता पार्टी को डिसाइड करना है।
उस NDA की मीटिंग में क्या हुआ था जिसमें आपको न्योता मिला, आप नहीं गए?
उसमें सही में उस दिन मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, ईमानदारी की बात है, क्योंकि मैंने भी बाद में खबरें सुनी। उस दिन अगर आप देखेंगे तो उस दिन दो बैठकें हुई थी, एक ऑल पार्टी मीटिंग हुई थी और उसके तुरंत बाद एक NDA की मीटिंग हुई थी। I think all party meeting सुबह 10-11 बजे के आसपास हुई थी, जिसमें मैं उसमें भी नहीं जा पाया था। अगर भाई इससे मुझे NDA में आने से अगर मुझे मना किया जाता है, जैसा कहा जाता है कि दबाव था या जो भी था, मुझे नहीं पता कि क्या था नहीं था, बट मुझे इतना पता था कि मेरी तबीयत उस दिन ठीक नहीं थी और उस दिन मैं दोनों, मुझे नौता आया था, मेरे पास लेटर है, मेरे पास आज की भी, हाँ, Pralhad Joshi parliamentary affair minister, उनकी तरफ से आ, मुझे वो पत्र आया था आ, कि आप मीटिंग में आप NDA के सहयोगी की तरह।
आपको न्योता आया था NDA की मीटिंग का प्रहलाद जोशी जी का, और फिर कहा जाता है कि पत्र के बाद कोई कॉल आया जिसके बाद
मुझे नहीं जानकारी भाई ऐसे किसी भी कॉल की, मुझे नहीं जानकारी।
अच्छा।
अगले दिन ज़रूर मेरी उस दिन तबीयत ख़राब थी, नहीं तो कम से कम मैं ऑल पार्टी मीटिंग में तो जाता ना।
अच्छा, एक दूसरी थ्योरी ये दी जा रही है कि चूंकि आपने nitish kumar पे व्यक्तिगत हमले किए, इसलिए nitish kumar के खेमे की तरफ से ये बहुत स्पष्ट कहा गया कि भाई चिराग के माइनस हमें एलजेपी कबूल है, और इसलिए जिन सारे सांसदों का नाम नाम गिना रहे हैं उन्होंने अपनी अपनी Political रेलेवेंस को बनाए रखने के लिए ये चीज़ की। सियासत में, समर में ये बड़ा ज़रूरी है कि विपक्षी खेमा क्या सोच रहा है इसकी जानकारी रखी जाए। क्या आपको लगता है कि ये जो पांच बागी सांसद, इनमें से कोई अब मंत्रिपरिषद का हिस्सा बनेगा, nitish kumar को दिक्कत नहीं होगी बिहार सरकार में या यहाँ केंद्र में?
पहली बात तो भाई मैंने कभी भी मौजूदा मुख्यमंत्री nitish kumar जी पर कोई व्यक्तिगत हमला मैंने कभी नहीं किया। मैं उनका नीति का मैं उनकी नीतियों का मैं विरोधी रहा हूँ। मैं मानता हूँ सात निश्चय से बिहार का विकास नहीं हो सकता। मैं मानता हूँ सात निश्चय भ्रष्टाचार की एक बड़ी योजना है। मैंने इन तमाम विषयों को विधानसभा के चुनाव में, भाई अब जो दोषी होगा तो मैं नहीं बोलूँगा क्या?
जेल में डालेंगे, जांच करेंगे। हम्म।
अगर आपकी नाक के नीचे अगर घोटाले पे घोटाले हो रहे हो, मैं तो मानता हूँ कि बिहार के इतिहास का सबसे बड़ा घोटाला है सात निश्चय। और ये मैं नहीं, बिहार की जनता कहती है। आप भी उस वक्त दौरे पर थे बिहार, आप भी खूब घूमे हैं, आप हर जिले में गए हैं।
आ, क्या लोग आपको ये नहीं कहते थे कि किस तरीके से नल जल में घोटाला हुआ या किस तरीके से नली गली में?
लेकिन बिहार की जनता ने तो आपको सिर्फ एक विधायक दिया था और मटिहानी से, और वो भी विधायक चला गया।
भाई यही दिक्कत यही है कि इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में सिर्फ संख्या के रूप से चीज़ों को आंका जाता है, बट आप क्योंकि ज़्यादा जानकार हैं, मैं मानता हूं कि आप इसको इस रूप में नहीं देखेंगे।
हम्म। आप वोटिंग परसेंटेज से देखेंगे।
आप इसको आ, मुझे लगता है आप भी ताकत को उसी हिसाब से आप आंकेंगे।
जी।
अच्छा, कम से कम इतना तो आप मानेंगे कि बिहार की जनता ने मौजूदा मुख्यमंत्री nitish kumar जी को मुख्यमंत्री बनाने के लिए तो अपना वर्डिक्ट नहीं दिया था।
JD(U) जी।
अगर ये बात अगर इतनी स्पष्ट है कि Chirag Paswan को जनता का अगर समर्थन नहीं मिला, तो उससे ज़्यादा राइटिंग ऑन द वॉल तो ये है कि भैया nitish kumar जी को तो मुख्यमंत्री बनाने के लिए नहीं, तो उनको तीसरे नंबर की पार्टी क्यों बना दिया गया?
हम्म।
अगर उनको मुख्यमंत्री के तौर पर लोग इतना ही देखना चाहते थे तो तीसरे नंबर की पार्टी वो क्यों बने? कितनी जगह ऐसी हैं जहां पर उनके और मेरे प्रत्याशियों के बीच में महज सिर्फ कुछ सैकड़ों का वोटों का बस फर्क रहा।
हम्म।
तो जनता का जिस तरीके से समर्थन मुझे उस वक्त भी मिला, और खैर coming back to your basic question कि nitish kumar जी पर जिस तरीके से उस वक्त मैंने उनकी नीतियों का मैंने विरोध किया, और मैं आज भी मैं उनकी नीतियों का मैं विरोध करता हूँ, क्योंकि मैं नहीं मानता।
कोई Political कम्युनिकेशन नहीं आप लोगों के बीच? आपके पिताजी का जब निधन हुआ तब तो दिखे थे, सार्वजनिक रूप से तस्वीर आई थी, आप उनके पांव छू रहे हैं, सब चीज़ें, उसके बाद से कोई बात, मुलाकात, कोई कॉल नहीं?
जी। उस उसके बाद से उसके बाद से कोई कम्युनिकेशन नहीं, कोई बातचीत नहीं, और वो स्वाभाविक भी है क्योंकि उनके खिलाफ मैं चुनाव लड़ रहा था और वो मुझसे कम्युनिकेशन इस तरीके का नहीं रखेंगे।
Chirag, JD(U) और BJP के किसी भी नेता की आपकी पार्टी की टूट में क्या कोई भूमिका थी?
शत प्रतिशत जनता दल यूनाइटेड की शत प्रतिशत।
किसकी?
And this is like an open secret भाई, मुझे पता है कि आप बहुत खूबसूरती से सवाल पूछ रहे हो, जब आप ये सवाल पूछ रहे हैं इसका जवाब आप खुद जानते हैं, खुद आप इसका सवाल जानते हैं, and it's like an open secret, everybody knows कि भूमिका है।
ji.
मैं सीधा मैं मुख्यमंत्री nitish kumar जी पर मैं कोई आरोप नहीं लगा रहा हूं कि उनकी स्टेट भूमिका है, बट अगर उनके संरक्षण में, उनकी जानकारी में,
nitish kumar को इस Political ऑपरेशन की जानकारी नहीं थी?
मैं नहीं मानता कि नहीं होगी। कैसे नहीं होगी?
अच्छा, आप मानते हैं कि उनको थी।
बिल्कुल होगी। और अगर उनकी संरक्षण में, उनकी जानकारी में, नेताओं के नाम भी आपको पता है भाई, मैं
तो JD(U) में किसने अंजाम दिया? नहीं, पर जनता तो ऑन रिकॉर्ड आपसे सुनना चाहेगी ना या।
जनता हम दोनों से ज़्यादा समझदार है।
हम्म।
हम जो जवाब दे रहे हैं जनता जान रही है कि भैया इसका जवाब मैं जानती हूँ, जनता जान, सबको पता है कि किन लोगों की इसमें भूमिका थी, तो पार्टी। बट मैं भाई घुमा फिरा के मैं उसी अपने वाक्य पे आऊँगा कि मैं अब उस हैसियत में नहीं हूँ भाई कि मैं किसी दूसरे पे उंगली उठाऊँ कि जदयू ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया, या अगर भाजपा के कुछ नेताओं की भूमिका थी क्यों, क्योंकि मेरे अपनों ने मुझे धोखा दिया, और अगर मेरे अपने मेरे साथ रहते तो सात जन्म में कोई मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकता।
हाँ, मैं अपना घर नहीं बचा पाया। हम्म।
और मुझे नहीं पता था कि जहां मैं सामने मैं लड़ाई लड़ने की मैं भूमिका तैयार कर रहा हूं तो मुझे पीठ पीछे मेरे ऊपर ही वार किया जा रहा है।
अच्छा, तो ये बताइए कि आज की तारीख में, आज इस तारीख को हम लोग 29 जून 2021 को बात कर रहे हैं, सांसद Chirag Paswan NDA के साथ हैं या नहीं?
आज की तारीख में मेरे लिए ये प्रश्न मायने ही नहीं रखता। जहां मेरे सामने चुनौती है अपनी पार्टी को ज़ीरो से खड़ा करने की, पिताजी के खून पसीने से बनाई हुई इस पार्टी को अपने पास संजो कर रखने की, उसको आगे बढ़ाने की, तो मेरी प्राथमिकता ही नहीं है कि भाई कौन मेरे साथ खड़ा है, मेरा अलायंस किसके साथ है, नहीं है ना।
आप NDA में हैं या नहीं हैं?
इस प्रश्न का जवाब मैं देने के लिए सही व्यक्ति हूँ, क्योंकि मैंने अपना समर्पण, मैंने भाई एक तरफा नहीं हो सकता ना, मैंने तो अपना समर्पण हर कदम पर दिखाया।
आप अपनी पार्टी के, आपका दावा है कि आप राष्ट्रीय अध्यक्ष
2014 से लेकर आज तक आप मुझे बताएं भाई कि भारतीय जनता पार्टी के कौन से ऐसे फैसले थे, और भारतीय जनता पार्टी के ही नहीं, प्रधानमंत्री जी जिस वक्त उनको राजनीतिक तौर पर उनको अकेले अलग थलग कर दिया गया था 2012-2013 की मैं बात कर रहा हूँ, जब कोई और राजनीतिक दल शिवसेना और अकाली दल छोड़कर कोई उनके साथ सटने को तैयार नहीं था, उस वक्त सबसे पहले लोक जनशक्ति पार्टी हमारे नेता आदरणीय Ram Vilas Paswan जी के नेतृत्व में हम लोगों ने किया।
हम्म अकाली दल, कैसे कन्विंस किया आपने रामविलास जी को? क्योंकि रामविलास जी के तो हम लोगों ने वो किस्सा कितनी बार सुना है कि दस जनपद से सोनिया गांधी पैदल चली आई, रामविलास जी यूपीए में चले गए, दस साल आप सरकार का हिस्सा रहे।
पिछले हमारे इंटरव्यू में मुझे लगता है मैंने विस्तार से मैंने इस बात का, इस प्रकरण का मैंने जिक्र किया कि कठिन था उनको मनाना। यकीनन एक बाल हट पे मैं था पिताजी के पीछे, नहीं उन्होंने बड़े राजनीतिज्ञ रहे हैं, पूरा टटोल के पूरा तोलमोल करके, और बाकायदा उन्होंने मुझे तीन दिन का उन्होंने मुझे समय दिया कि तीन दिन तुम जाओ और प्रयास करो, अगर अलायंस ढंग से बैठता है तो ठीक है, नहीं तो उसके बाद मैं मीडिया में आके खारिज करूंगा।
और वो मान गए। हम्म। पर सवाल तो फिर चिराग वहीं आ जाता है कि आप कह रहे हैं कि 2014 से आप साथ, आप मोदी जी को राम कह रहे हैं, अपने आप को हनुमान, लेकिन NDA के सवाल पे आप कह रहे हैं कि मैं कब तक समर्पण दिखाऊं, तो सवाल वहीं आ जाता है, आप हैं या नहीं है, मतलब ये किसका क्लियर कट एक
नहीं भाई, नहीं भाई मैं इसलिए भाई मैं इसलिए बोल रहा हूँ, अगर आप एक मिनट अगर आप अपने आप को मेरी जगह रखकर अगर आप देखेंगे तो आप समझेंगे कि आज की तारीख में मेरी प्राथमिकता नहीं है ना भाई, कौन से चुनाव सर पर है कि मैं इस बात को मुझे
जी नहीं, पर जो आपका जो आपका समर्थक वर्ग है बिहार में या दूसरी जगह पे, वो भी ये जानना चाहेंगे ना कि भाई फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन में हमें ये तो क्लियर पता होना चाहिए कि Chirag Paswan NDA में है या नहीं है।
मुझे भाई मुझे घड़ी देखकर आप एक मिनट दे दें बिना टोके हुए, एक मिनट आप मुझे दें।
जी प्लीज।
नहीं है ज़रूरी, मेरा समर्थक भी ये नहीं जानना चाहता है आज की तारीख में, क्योंकि गठबंधन का स्वरूप उस वक्त तय करने की ज़रूरत होती है जब चुनाव सर पर होते हैं। बीच में गठबंधन के स्वरूप की कोई चिंता नहीं होती, और आज की तारीख में तो बिल्कुल नहीं, जब पार्टी को हमें बचाने की ज़्यादा चिंता है। पार्टी को हम लोग कैसे, मैं क्यों बैठकर इस बात को सोचूं कि मेरा भाई, मैं तो बोलता रहा ही हूं कि मेरा NDA से गठबंधन है, मैं आपके हर फैसले, भले वो धारा 370 की बात हो, ट्रिपल तलाक की बात हो, सीए एनआरसी की बात हो, राम मंदिर निर्माण की बात हो, हर उस विषय पर जिस पर nitish kumar जी ने आपका विरोध किया, एन सी एनआरसी को तो लेकर इन्होंने विधानसभा में प्रस्ताव तक पारित कर दिया। जब हमारे गृह मंत्री निकलेंगे देश भर में इसको लागू करने के लिए, तो उस वक्त बिहार में किस तरीके से दोनों के बीच में मतभेद उभरेंगे वो आने वाला समय दिखाएगा। राम मंदिर में पूरी तरीके से खामोश रहते हैं nitish kumar जी, धारा 370 के तो खिलाफ अपनी बातों को रखते हैं nitish kumar जी। तो जो व्यक्ति अपनी आइडियोलॉजी को साथ रखते हुए जिसने आपका समर्थन किया, तो मैं तो हूं ही, मैं तो बोल ही रहा हूं, ये प्रश्न कहां से उठ रहा है? पर अगर ये प्रश्न उठ रहा है तो इसका जवाब अब आज की तारीख में Chirag Paswan को नहीं, भाजपा को देना है कि आप Chirag Paswan के इस दौर में हैं कि नहीं उसके साथ।
बिल्कुल। चिराग, मेरे आखिरी दो सवाल, लंबी बातचीत आपने की।
तेजस्वी यादव, राष्ट्रीय जनता दल के नेता, आपकी उनके साथ इस पूरे प्रकरण के बाद कोई बातचीत हुई? क्योंकि इस तरह की खूब अटकलें लग रही हैं कि Chirag Paswan और तेजस्वी यादव एक राजनीतिक मोर्चे में नजर आ सकते हैं।
मैं इसका जवाब दूं उससे पहले बस मैं इतना आपसे आग्रह करूंगा कि भाई वन प्लस वन, एक और एक ग्यारह ही हो ज़रूरी नहीं है। बहुत सिंपल मैथ्स के तौर पर जो मैं जवाब देने चाह रहा हूँ उसको बहुत सिंपल मैथ्स के तौर पर एक प्लस एक दो ही करके हम लोग देखें, ग्यारह नहीं करेंगे। तेजस्वी मेरे छोटे भाई हैं, मैं इस बात को कहता रहा हूँ, ब्रेकिंग न्यूज़ ये भी नहीं है। मेरी उनसे बातचीत निरंतरता में होती रहती है। इस प्रकरण के बाद भी मेरी उनसे बातचीत हुई है, ये भी ब्रेकिंग न्यूज़ इसीलिए नहीं है, क्यों? क्योंकि हम लोग की बातचीत होती रहती है। मेरे पिताजी और उनके पिताजी एक लंबे समय तक दोनों दोस्त रहे, दोनों ने एक दूसरे के साथ मिलकर काम किया। तेजस्वी और मैं एक दूसरे को तब से जानते हैं जब हम दोनों बच्चे थे, हमें राजनीति के बारे में पता भी नहीं था, और तब से हम दोनों, और सिर्फ तेजस्वी ही नहीं, इनके बड़े भाई हों, इनकी सिस्टर्स हों, सबके साथ मेरे बहुत अच्छे व्यक्तिगत संबंध रहे, भाई बहन की तरह ही। और हम लोग तो यहाँ तक मानते हैं कि मेरे पिताजी तेजस्वी के पिता समान थे, और तभी जब आज उनके जन्म दिवस पर उनको श्रद्धांजलि देने की, उनकी जयंती मनाने का जिक्र जब राजद के द्वारा किया गया, मैंने उनका धन्यवाद भी किया कि इस परंपरा को अगली पीढ़ी भी निभा रही है कि जिस तरीके से दोस्ती पिताजी में थी, हम लोग भी हमारी उस पीढ़ी को सम्मान दे रहे हैं।
उसके राजनीतिक निहितार्थ भी निकल निकाले गए कि तेजस्वी पब्लिकली ये मैसेज दे रहे हैं कि चिराग हमारे साथ आ जाएं,
मैं वही मैं कह रहा हूँ कि हाँ, बस हाँ, उन्होंने ये प्रस्ताव उन्होंने रखा, उसके लिए मैं उनका, उनकी पार्टी का मैं धन्यवाद करता हूँ। बट मैं पुनः उसी वाक्य पे आऊँगा जो मैं बार बार कह रहा हूँ कि मेरी प्राथमिकता नहीं है भाई आज की तारीख में गठबंधन करना या गठबंधन के बारे में सोचना मेरी प्राथमिकता है।
गठबंधन करना या ऐलान करना। क्या है चिराग की प्राथमिकता? क्या आपका अगला Political मूव होगा?
इस आशीर्वाद यात्रा पर जिस पर मैं निकल रहा हूँ वो मेरी प्राथमिकता है।
जी, आशीर्वाद यात्रा पे आप 5 जुलाई को निकल रहे हैं?
पाँच जुलाई को, जिस दिन पा, पापा का जन्मदिन होता है, और उन्हीं की कर्मभूमि हाजीपुर से ही आ, मैं इस यात्रा की मैं शुरुआत कर रहा हूँ। और इस यात्रा पर मुझे बहुत पहले ही निकलना था, चुनाव के बाद से ही जिस तरीके से जनता का साथ मुझे मिला, 25 लाख वोट हम लोग को मिले, तो धन्यवाद यात्रा पर मैंने सोच रखा था कि चुनाव के बाद मैं निकलूंगा।
हम्म
बट मैंने ये भी सोच रखा था कि चुनाव के बाद मुझे दो ढाई महीने का समय मुझे मेरे परिवार के लिए चाहिए, क्योंकि पिताजी का निधन एक ऐसे समय पर हुआ जब चुनाव सर पर थे और उस वक्त मेरी प्राथमिकता चुनाव बने हुए थे, अकेले मैं चुनाव लड़ रहा था, और इसीलिए उस वक्त मैं परिवार के साथ वो समय नहीं बिता पाया। तो इतना मुझे था कि दो तीन महीने परिवार के साथ बैठकर मार्च से मुझे इस धन्यवाद यात्रा पर निकलना था।
हम्म कोविड आ गया।
बट फिर कोरोना हुआ और मुझे टाइफाइड हो गया, और उसके बाद जो प्रकरण हुआ, तो उस धन्यवाद यात्रा को अब आशीर्वाद यात्रा का नाम मैंने दिया है, क्योंकि अब आशीर्वाद वाले तमाम हाथ मेरे सर से उठ गए हैं, सिर्फ एक मेरी माता जी से मम्मी का ही हाथ है, तो इसलिए अब जनता के बीच जाकर उनका आशीर्वाद लेना मेरे लिए ज़रूरी है।
चिराग,
आठ अक्टूबर से मैं एक पद यात्रा की भी ज़रूर शुरुआत करूँगा इसके बाद, इसी बरस।
इसी बरस
उस दिन पिताजी का निधन हुआ था जी, तो उस दिन से एक पदयात्रा जिसमें दो महीने छः महीने चल चल कर लोगों के बीच जाकर अपनी बातों को रखकर उनकी बातों को सुनकर आगे की रणनीति, क्योंकि फिर उसके बाद फिर चुनाव का समय आएगा।
रामविलास जी का देहांत हुआ था।
मैं मानता हूं कि लोकसभा से पहले बिहार में विधानसभा के चुनाव होंगे उस वक्त, क्योंकि चुनाव का समय, फिर उस वक्त आपके गठबंधन के सवाल।
आप कह रहे हैं कि लोकसभा चुनाव से पहले बिहार में विधानसभा चुनाव होंगे?
जी बिल्कुल, इस बात को मैं ही नहीं कह रहा, मेरे छोटे भाई Tejashwi भी इस बात को मानते हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि मुख्यमंत्री nitish kumar जी भी इस बात को मानते हैं।
अच्छा।
संगठन की तैयारी, कोई भी व्यक्ति, आज मैं गठबंधन की बात क्यों नहीं कर रहा, क्योंकि अभी सर पे चुनाव नहीं है, बट कोई भी व्यक्ति संगठन की तैयारी तभी करता है जब चुनाव अपेक्षित होते हैं, जब उनको दिख रहे होते हैं। लव कुश समीकरण को साधना, अपने तमाम पुराने साथियों को लेकर आना, नए लोगों को जिम्मेदारी देना, भले आरसीपी सिंह जी हों, उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाना, उपेंद्र कुशवाहा जी को नई जिम्मेदारी, ये कार्य व्यक्ति तभी करता है जब वो चुनाव को समीप देखता है।
उपेंद्र कुशवाहा वगैरह को वापस।
तो यकीनन लिखवा कर ले लीजिए, 2024 से पहले बिहार में विधानसभा के चुनाव होंगे।
अच्छा, एक कोई ऐसी उम्मीद बची है क्या कि आपके चाचा, आपके भाई वापस लौट आएंगे परिवार में, वो कि आपको लगता है कि नहीं अब ये this is it?
दिल के किसी कोने में तो भाई उम्मीद ज़रूर होती है, वो याद है मैं अभी Interview शुरू होने से पहले बोल रहा था ना कि एक तो आजकल आविष्कार भी ऐसे ऐसे हो गए हैं, pic of the day popup होता रहता है, और वो पुरानी तस्वीरें मैं कैसे हटा दूँ उन तस्वीरों को।
जी, हाँ
मैंने आपको पूरा कमरा दिखाया जहाँ पे परिवार की तमाम तस्वीरें हैं, अगर मैं उनको हटा दूँ तो एक तस्वीर नहीं होगी मेरे पास उस कमरे में लगाने वाली, क्योंकि कोई भी तस्वीर या तो मेरे चाचा जी के साथ है या मेरे चाचियों के साथ हैं, या मेरे भाइयों के साथ हैं, मेरी बहनों के साथ हैं, तमाम वो तस्वीरें वैसी ही हैं।
जी,
तो दिल के किसी कोने में ज़रूर ये उम्मीद रहती है कि परिवार वैसा ही रहे जैसा पापा चाहते थे। आज की तारीख में भाई पापा जहाँ कहीं भी होंगे, जो हुआ परिवार में, पापा खुश तो नहीं होंगे, उनकी आत्मा को शांति तो नहीं मिल रही होगी, तकलीफ में होंगे, क्योंकि पापा ने हमेशा परिवार को एक साथ लेकर चलने का काम किया।
हम्म। अगर वो गुट वापसी के लिए ये शर्त रखे कि आप राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद छोड़ें?
भाई आज की तारीख में खैर जहाँ पे शर्त आते हैं फिर वहाँ पे वो व्यक्तिगत डोर कट जाती है जहाँ पे शर्त होंगे।
हम्म।
तो अगर कोई अगर ऐसी शर्त के साथ आता है तो फिर मेरा भी जवाब फिर उतना ही Political होगा भाई, क्योंकि मैं अब अकेले निर्णय नहीं ले सकता। राष्ट्रीय कार्यकारिणी पार्टी की इसमें इन्वॉल्व हो गई है, उसको राष्ट्रीय कार्यकारिणी ने उन लोगों को पार्टी से निलंबित करने का काम किया है। तो अगर Political में आपका सवाल मुझे लगा व्यक्तिगत है, व्यक्तिगत तौर पर ज़रूर ये निर्णय मेरे मेरे परिवार उनके उसमें, बट अगर पॉलिटिकली अगर बात करें तो निर्णय पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी को लेना होगा।
जी, Political जो निर्णय है वो आप अपने संगठन से चर्चा करें। चलिए Chirag Paswan जी, आपने एक लंबी बातचीत की, भविष्य के लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।
Thank you भाई, thank you.
बड़ी राजनीतिक चुनौतियां हैं आपके सामने। नेताजी घेरे के इस एपिसोड में इतना ही। इस पूरी बातचीत के बारे में आपकी जो भी राय हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। शुक्रिया।